Alright, what's going on, my lovely students out there? Welcome to Padhle Tenthies and this is the most awaited lecture जिसके लिए तुम लोगों ने कमेंट पे कमेंट किया और आज फाइनली आ गया है। और बिल्कुल प्रणय भाई के स्टाइल में, अगर तुम लोगों को नए होने चैनल के ऊपर तुमको नहीं पता तो भाई इस चैनल के ऊपर जो हम पढ़ाते हैं ना वो बिल्कुल ऐसे टीचिंग वाला नहीं, बिल्कुल भाई वाली वाइब आती है। तुमको ऐसा लगेगा बिल्कुल तुम्हारा दोस्त तुमको समझा रहा है गले में हाथ डाल के और बिल्कुल वैसे तरीके से बता रहा है और पूरी कहानी की तरह जैसे हमें हमेशा से हिस्ट्री पढ़ते आ रहे हैं। आज हम देखेंगे print culture and the modern world. ठीक है, ये हमारे जो चैप्टर है हिस्ट्री का बड़ा ही सताने वाला चैप्टर, पर मैं इसको बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से बताऊंगा और देखो बिल्कुल सच सच बताऊंगा कि कहां कहां पे कौन कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है, कौन कौन सी तुम्हें याद रखना है, कौन कौन सी समझना है। देखो समझना है तो मैं सारी तुम्हारे दिल से दिल तक समझा दूंगा, पर कुछ ऐसी चीजें तुमको अपने दिमाग के अंदर बिठानी पड़ेंगी। मैं तुमको दिल से दिल तक समझा जरूर दूंगा, पर दिमाग के अंदर जो बिठाने वाली चीज है वो भी साथ साथ बताता चलूंगा कि भाई ये तो तुमको याद ही करना है। अब मान लो कि Pranay Chauhan was born in let say कोई प्रणय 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 की बर्थ डेट फोर्थ में है, तो तुम इसको समझ नहीं सकते ना, तुमको इसको याद ही करना पड़ेगा। तो ऐसी जो भी चीजें होती है तुमको याद ही करना पड़ेंगी नो मैटर what, वो मैं तुम्हें इस लेक्चर के अंदर बताते चलूंगा। तो let's begin print culture and modern world without wasting any more time. अच्छा, मेक श्योर कि अगर तुम लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो मेक श्योर कि भाई चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लो, ठीक है, क्योंकि ऐसे खतरनाक तगड़े वीडियोस इस चैनल के ऊपर आते जाएंगे। मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो एट the rate कौन प्रणय, है ना। स्लाइड्स के अंदर हमने सोचा कि भाई ये सब चीजें ऐड नहीं करते, हम डायरेक्टली आते हैं मुद्दे के ऊपर, और सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना इस चैनल को, ठीक है। चलो भाई आ जाओ, स्टार्ट करते हैं चैप्टर पूरी एनर्जी के साथ में। पहले तो भाई पेन पेपर लेके बैठ जाओ और बिल्कुल फील के साथ में, बिल्कुल जैसे दोस्त भाई पढ़ते ना वैसे हम थोड़ी सी चेयर रिक्लाइन कर लेते हैं और मस्त ऐसी कहानी की तरह सुनेंगे। देखो सिंपल सी बात है, इधर देखो, स्क्रीन की तरफ मत देखो, इधर, अरे इधर, इधर देखो, इधर, हाँ हाँ देखो सिंपल सी बात है, अभी जिंदगी के अंदर हमको हर चीज में प्रिंट दिखती है ना। अरे ये देखो मेरी मेरी ये हुडी देख लो, है ना, मस्त लग रही है कि नहीं लग रही है एकदम। देखो चारों तरफ से प्रिंटेड है, यहां से प्रिंटेड है, यहां से प्रिंटेड है। अब मान लो कि जैसे ये जो प्रिंट है, अब जो भी बकर लिखी हुई है इसके ऊपर पता नहीं, मैंने तो कोई पढ़ के नहीं देखा, जो भी बक, जो भी जो भी फालतू चीज लिखी हुई है। अब ये जो चीज लिखी हुई है यहां पर, ये प्रिंट कैसे हुआ? ये प्रिंट तुम सोचो कि हमको पता है कि हाँ भाई आजकल तो प्रिंटर आ गए हैं या फिर टी शर्ट के ऊपर प्रिंट करने के लिए आ गए, देखो पीछे एक प्रिंटर पड़ा हुआ जो कि खराब पड़ा है, तो प्रिंटर आ गया तो कुछ भी प्रिंट हो सकता है इजीली, ये सारी चीजें हमको पता है। पर पहले के जमाने में ये सब चीजें प्रिंट कैसे होती थी? चलो ये तो चलो छोड़ो, ये तो टेक्स्ट हो गया। ये वॉलपेपर दिख रहा है पीछे लिखा दिख रहा है, ये वॉलपेपर जो है तुम इसको ध्यान से देखो, अभी तो यहाँ से स्क्रीन हट गई तो थोड़ा गंदा दिखेगा। ये जो वॉलपेपर है इस पर भी प्रिंट है। भाई उस जमाने में, पुराने जमाने में प्रिंटिंग कैसे काम करती थी, है ना, वो चीज हमको देखनी है इस चैप्टर के अंदर। बड़ा ही खूबसूरत चैप्टर है, बहुत देखो समझने लायक कुछ भी नहीं इस चैप्टर में, बहुत ही फुद्दू चीजें समझने लायक है, तुम खुद ही समझ जाओगे। पर हाँ, हर एक इंसिडेंट को याद करना जरूरी है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो जो चीजें याद करना जरूरी है, मैं उसमें तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करवाऊंगा कि भैया तुमको लेक्चर देखने के बाद भी अगर याद करना ही है तो वहां पर मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, पर जो तुम्हें समझने वाली है वो चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए तुम लोगों को पुराने से पढ़ने में थोड़ी अलग फील आती है कि हम अलग फील से पढ़ाते हैं, ठीक है। चलो let's begin print culture and the modern world कि भाई प्रिंट का जो कल्चर है, जो सबसे पहले प्रिंटिंग कहां हुई दुनिया के अंदर, धीरे धीरे चल के प्रिंट कहां तक आई, वो सारी चीजें, वो सारा सिनेरियो आज हम इस लेक्चर के अंदर कवर करने वाले हैं। Let's begin print culture. सबसे पहली चीज भाई जो प्रिंट है, पहले एक चीज ध्यान रखो, मैं तुमको कुछ फंडे बताता चलूंगा, फंडे दिमाग के अंदर बिठाते जाना, ठीक है, और उसके साथ साथ मैं तुम्हें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा जिससे तुम जोड़ सकते हो, कड़ियां जोड़ने के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है तो बताऊंगा। और हम इसको पूरी कहानी की तरह देखेंगे लाइक अ स्टोरी। तो हम ये जो स्टोरी है, जो कहानी है, ये जो बिल्कुल बेड टाइम स्टोरी में तुम लोगों को सुना रहा हूं, वो स्टार्ट करते हैं। पर बेड पे बैठ के मत देखना इसको, नींद आ जाएगी वरना। नहीं, नींद तो नहीं आएगी यार, मैं कोशिश तो ये करता हूं कि नींद ना आए। चलो सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई दुनिया की सबसे पहली प्रिंटेड बुक्स कहां पे मिलती थी, the first printed books in the world. तो सबसे पहले जो प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी थी वो हमारे पास में चाइना, जापान और कोरिया के अंदर थी। यहां पर क्या होता था, यहां पर हैंड प्रिंटिंग होते थे। बेसिकली क्या होता था, यहां पर किस टाइप से बुक प्रिंटिंग होती थी कि both side of the book were folded and stitched, ठीक है। कैसे होती थी प्रिंटिंग बताता हूं। सबसे पहले क्या होता था कि यहां पर जो चाइनीज चाइनीज बुक्स जो होती थी वो उनके सबसे पहले प्रिंटिंग वहां पर होती थी। तो सब ये समझ लो, सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट इस हर, हर एक स्लाइड की इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा और स्लाइड तुमको खुद को रीड करते चलनी। देखो तुमको मेरे से पढ़ने का फंडा पता ही है, मैं पूरी स्लाइड का एक एक पॉइंट रीड करके तुमको नहीं बताता हूं, उसमें टाइम वेस्ट नहीं करता हूं, मैं पूरा उसका जिस्ट बताता हूं एक बार में, फिर तुमको पॉज करके स्लाइड रीड करनी ताकि तुम्हारे दिल में जो बात बैठी है वो दिमाग में भी बैठ जाए, ठीक है। चाइना के अंदर कैसे होता था, चाइना के अंदर हम बुक को रब कर रब कर करके करते थे। मतलब क्या होता था कि हम एक वो बना लेते थे, एक वुडन ब्लॉक के ऊपर एक हम एक शेप बना लेते थे या कुछ भी बना लेते थे। अब वो जब बन गया तो मैं क्या करूंगा, पेपर को उसको रगड़ूंगा, रगड़ रगड़ के वहां पर प्रिंट हो जाती थी। तो इस टाइप से प्रिंटिंग होती थी। ऑल्दो प्रिंटिंग अभी भी काफी हद तक मैन पावर डिमांड करती थी कि भाई बिना आदमी लोगों के, बिना मैन पावर के, बिना लेबर्स के वो प्रिंटिंग पॉसिबल नहीं थी, तो इसलिए प्रिंटिंग बहुत कम स्केल पे होती थी। पर हम देख रहे हैं कि प्रिंटिंग स्टार्ट कहां से हुई, ठीक है। चलो ये एडी 594 की बात है, मतलब अभी अभी 594 यानी कि कौन सी सेंचुरी हो गई, 600 या कौन सी सेंचुरी हो गई यार, अभी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रही, सिक्स सेंचुरी के आसपास की बात हो गई ना, ठीक है। तो ये चीज हम समझ रहे हैं कि 594 मतलब अभी 2023 चल रहा है, 594 आज से कुछ 1500 साल पहले की बात बता रहा हूं मैं तुमको, ठीक है। चाइना के अंदर प्रिंटेड मटेरियल जो था वो पूरी दुनिया में सबसे बड़ा प्रोड्यूसर था चाइना, और बहुत ही ज्यादा स्किल्ड लेबर्स थे। अब देखो मान लो कि कोई किताब लिख दी बढ़िया सी, है ना, मान लो हमने मेहनत कर करके किताब लिख दी, अब उस टाइम पे प्रिंटर तो था नहीं, तो एक एक किताब को बनाने में कई कई दिन, कई कई हफ्ते, इनफैक्ट कई कई महीने भी लग जाते होंगे एक एक किताब को बनाने के लिए। अब अगर उसी किताब को मैंने बढ़िया से बना दी और लोग किसी को पसंद आ गई, अब किसी ने बोल दिया कि इसकी दस कॉपी छापना है, तो भाई तब तो भाई फट जाती थी दस कॉपी सुन के। अब तो क्या है, पांच मिनट प्रिंटर चलाओ दस कॉपी फट गई, पर तब तो भाई दस कॉपी बनाना है मतलब आपको हाथ से लेके प्रिंटिंग करनी है। तो तब क्या होता था कि बहुत ही स्किल्ड लेबर जो थे, बड़ी, जिनको कैलीग्राफी बहुत अच्छी से आती थी, वो कैलीग्राफी मतलब पता है ना, वो जो हाथ से लिखते हैं और बहुत ही अच्छे हैंडराइटिंग में लिखते हैं, वो कैलीग्राफी बहुत बढ़िया से करके इसको कॉपी करते थे, ठीक है। अब देखो चाइना का जो इंपीरियल स्टेट इन चाइना, ये था मेजर प्रोड्यूसर। इंपीरियल स्टेट का मतलब क्या है कि भाई चाइना भले एक राजा के अंडर काम करता था, पर चाइना के अंदर फिर भी उन्होंने ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम बिठा रखा था। ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम मतलब कि जैसे आज हमारे पास में आईएएस, आईपीएस ऐसे पोजीशंस होती हैं, तो तब भले ही चाइना एक राजा के अंडर चल रहा था, पर फिर भी उस राजा ने यह मेक श्योर किया था कि हम नीचे जो पूरी हायरार्की बनाए वो ब्यूरोक्रेटिक बनाए, मतलब कि एग्जाम हो और एग्जाम के अंदर लोग आए और जो अच्छी पोजीशन पे आए उनको हम बड़ी बड़ी पोजीशन देते हैं। जैसे आजकल यूपीएससी होती है, है ना, तो यूपीएससी में जो भी अच्छी रैंक्स पे आते हैं वो आईएएस बन जाते हैं, आईपीएस बन जाते हैं। सिमिलरली उस टाइम पे कौन सी एग्जाम होती थी, चाइनीज की सिविल सर्विस एग्जामिनेशन होती थी, है ना। अब सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के अंदर लोगों को पढ़ना होता था, अब अगर पढ़, पढ़ा, पढ़ेंगे कहां से, पढ़ेंगे किताबों से, ठीक है। तो सबसे पहले जो चाइना के अंदर जो बुक्स फैलने लगी वो इसी एग्जाम के कारण फैलने लगी। ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंसिडेंट है, क्योंकि यहां से धीरे धीरे करके भाई ये चीज मैनकाइंड में, तुम सोचो भाई आज की डेट में प्रिंटिंग इतनी पॉपुलर है, तब नहीं थी, तो हमारे लिए एज ह्यूमंस कितना इंपॉर्टेंट है जानना कि हमारे अंदर ये जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हमारे लाइफ की, जो कि प्रिंट है। अभी तुमको उसकी सारी चीजें पता चलेंगी, तुमको लगेगा भैया प्रिंट का फुद्दू तो है, कुछ भी तो नहीं करना उसमें, पर अभी तुम्हें ऐसा लगता है क्योंकि अब तुम्हारे पास में फोन है। आज से सौ साल पहले फोन नहीं था, लैपटॉप नहीं था, सिर्फ न्यूज़पेपर थी, किताबें थी। तो लोगों ने इतनी किताबें, इतने न्यूज़पेपर कैसे प्रिंट किए, उसकी हिस्ट्री कहां से, वो हम यहां पर जानने की कोशिश करते हैं।
अब देखो धीरे धीरे करके क्या हो गया, प्रिंट सिर्फ ऐसा नहीं थी कि सिर्फ पढ़ने वाले स्कॉलर्स के लिए हो गए, प्रिंट जो नॉर्मल हाउस होल्ड घरों में भी आने लगे। मतलब लोगों ने धीरे धीरे इसको एज लेजर एक्टिविटी अडॉप्ट करना चालू कर दिया। भाई लोगों को लगा कि यार यार ये सिर्फ पढ़ने वाले के लिए मजे ले, हम भी फुर्सत में बैठे तो हम भी फुर्सत में बैठ के कुछ किताबें किताबें रीड करते हैं। तो ऐसे करके लोगों के अंदर वो फुर्सत के पलों में इंजॉय करने की जो भावना थी वो आने लगी। इससे क्या होगा, जितने भी रिच विमेन थी, इनफैक्ट रिच विमेन जो अमीर विमेन थी, अमीर घरों के जो जो जनरली घर में रहती होंगी, उन्होंने अपनी खुद की किताबें छापना चालू कर दी, ठीक है। धीरे धीरे जितने भी नए रीडिंग कल्चर जो आया, देखो राइटिंग कल्चर क्यों बढ़ा, क्योंकि रीडिंग कल्चर आया। print culture, print culture क्यों होगा इंपॉर्टेंट, जब तक रीडिंग कल्चर नहीं होगा तब तक print culture होगा ही नहीं ना। अरे भाई print culture तभी होगा ना जब लोगों के अंदर रीड करने की भावना होगी। अगर कोई रीड ही करने वाला नहीं होगा तो प्रिंटिंग क्यों होगी, फालतू हो जाएगी फिर तो प्रिंट। तो इसलिए रीडिंग कल्चर कैसे डेवलप हो वो भी सुनना इंपॉर्टेंट है कि रीडिंग कल्चर धीरे धीरे करके डेवलप होने लग गया लोगों के बीच में as a leisure activity. Nineteen century तक वेस्टर्न प्रिंटिंग टेक्निक आने लग गई। शंघाई जो है वो हब बन गया पूरा print culture का, है ना। जो भी बड़ी बड़ी मशीन आने लगी, अभी डिटेल में देखेंगे आगे, अभी तो बस एक जस्ट बता रहा हूं, ठीक है। हैंड प्रिंट, हैंड प्रिंटिंग धीरे धीरे निकल के मैकेनिकल प्रिंटिंग पे आ गया। मतलब शुरू में तो हैंड प्रिंटिंग और ये जो भाई मैंने तुमको बताया प्रिंट का जो तरीका, ये हैंड प्रिंटिंग वाला था, अब धीरे धीरे करके मैकेनिकल प्रिंटिंग में आने लग गया, ठीक है। अब जापान की बात करते हैं, चाइना देख लिया, चाइना हो गया खत्म। मेनली हमको यूरोप और इंडिया के बारे में पढ़ना है, पर हाँ अभी हम थोड़ा जापान और चाइना और जापान के बारे में देख लेते हैं। जापान के अंदर क्या हुआ देखो, बेसिकली ना सबसे इनिशियली बुक्स प्रिंट करने का जो मोटिव था वो यही था। सबसे पहले तो हमने देख लिया कि चाइना के अंदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशन। दूसरा ये मोटिव था कि भाई हमको अपने रिलीजन को प्रोपोगेट करना है। भाई मैं अगर अपने रिलीजन को आगे और फेमस करना चाहता हूं और लोगों के अंदर फैलाना चाहता हूं तो मुझे उनको सिखाना पड़ेगा। अब मैं एक इंसान हर जगह हर घर में तो जा नहीं सकता, तो मैं या तो ऐसा कर सकता हूं कि दस लोगों को सिखाऊं और वो आगे भेज दें, या फिर मैं ऐसा करूं कि मैं किताबें छाप दूं या किताबें बना दूं और वो फिर आगे लोगों तक सर्कुलेट हो। तो इसीलिए सबसे इनिशियली जो बुक्स पॉपुलर हुई ना वो रिलीजियस प्रोपागेंडा, रिलीजियस प्रोपागेंडा तो नहीं बोलूंगा पर रिलीजियस क्या बोलते हैं प्रोपगेशन के कारण हुई कि भाई हमारे रिलीजन को हमको आगे फेमस करना है, ठीक है। जैसे एडी 768 से 770, यहां पर क्या है अलग अलग टाइप के, जैसे बुद्धिस्ट मिशनरीज आए चाइना से, ठीक है, ये इन्होंने जापान के अंदर इंट्रोड्यूस किया। तो सबसे पहले चाइना में दिखा हमको, अब चाइना से जापान में कैसे आया, जापान में क्यों आया? अब देखो जापान सारी कंट्रीज दुनिया की अलग अलग अपना अपना काम करी थी, चाइना के अंदर प्रिंट की बड़ी सही चीज आई तो लोगों के दिमाग में चमका कि भाई ये एक बढ़िया टेक्नोलॉजी है। तुम सोचो उस टाइम पे प्रिंट जैसी कॉमन चीज भी नहीं थी, तो इसको फैलाना कितना इंपॉर्टेंट था, इसलिए चैप्टर बना डाला पूरा। तो इसलिए प्रिंट कितना इंपॉर्टेंट है, तुम इसकी भावना समझो पहले, तब तुमको चैप्टर में मजा आएगा, ठीक है। अब क्या हुआ चाइना के अंदर हो गया, अब चाइना से जापान में क्या हो गया, प्रिंट ऐसे फालतू तो जाएगी नहीं कि चाइना वाला ने सोचा कि चलो एक काम करो ऐसे दे दो जापानी उसको, नहीं नहीं नहीं, बिना फायदे के तो कोई कुछ करता नहीं दुनिया के अंदर हमेशा से। तो इसलिए जो बुद्धिस्ट मिशनरी थी जो अपने रिलीजन को फैलाना चाहते थे चाइना के, चाइना से जापान के अंदर, उन्होंने वहां पर जाके बुक्स जो है वो पब्लिश करना चालू कर दी, ठीक है। डायमंड सूत्र एक सबसे पुरानी जापानीज बुक है जो कि एडी 868 में पब्लिश हुई थी, जिसमें six sheet of text and wood cut illustration है, सिक्स शीट्स ऑफ टेक्स्ट। अब तब बहुत इंपॉर्टेंट था भाई, सिक्स शीट्स मतलब बहुत बड़ी बात होती थी। विजुअल मटेरियल भी आने लग गया, ठीक है, इंटरेस्टिंग। अब देखो क्या हो कि सिर्फ टेक्स्ट टेक्स्ट तो बोरिंग आ जाता था, तब भी लोगों को चाहिए था कि भाई पिक्चर होनी चाहिए, बढ़िया फोटो वोटो हो तो मजा आया, तो इसलिए फोटो वोटो आने लग गया उसके अंदर। नाइनटीन सेंचुरी के अंदर बहुत सारे पेंटिंग्स हो गए, ठीक है, अर्बन कल्चर के ऊपर लाइब्रेरीज आने लग गई, बुक स्टोर्स आने लग गए, हैंड प्रिंटेड मटेरियल आने लगे, सारी चीजें आने लग गई, और फिर कई सारी बुक्स आने लग गई on women, musical instruments etcetera. मतलब हर चीज की मतलब टेक्निक जैसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की टेक्निक्स आने लग गई, इस टाइप के ट्यूटोरियल धीरे धीरे करके पब्लिश होने लग गया, ठीक है। अब हमारे लिए आता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि है प्रिंट कम्स टू यूरोप। अभी तो हमने दो फुद्दू चीजें देख ली, इनको खत्म करो। अब यूरोप की बात करते हैं। यूरोप के अंदर प्रिंट कहां से आया? Through silk route. Silk route क्या है? सिल्क रूट ऐसे रास्तों का सेट है जिसके थ्रू पहले सिल्क आया करता था, है ना। मतलब भाई ऑब्वियसली बात है, यूरोप अलग है, जापान अलग है, तो यहां से यहां तक आने के लिए जो रास्ता था उसको हमने सिल्क रूट नाम दे रखा था। सिल्क रूट क्यों? क्योंकि इसके थ्रू मेजरली सिल्क आया करता था। अब इस सिल्क रूट से किताबें भी आने लग गई। रूट मतलब वही रास्ता, मतलब बहुत सारा रास्ता, जैसे कि भाई मुंबई से दिल्ली जाने के रूट होंगे, मतलब एक रास्ता होगा, दूसरा होगा, तीसरा होगा, पर ओवरऑल देखा जाए तो ये एक ही पेरीफेरी में आ रहा है ना, मतलब कि डायरेक्शन तो एक ही है। तो ऐसे ये क्या हो गया, पूरा रूट हो गया। सिमिलरली जापान से यूरोप जाने के भी रूट थे भाई, ऑब्वियसली बात है यूरोप बहुत बड़ा है, तो यूरोप में यहाँ का एक रूट होगा, यहाँ का एक रूट होगा, यहाँ का रूट होगा। सिमिलरली जापान भी बहुत बड़ा होगा, तो यहाँ से यहाँ कनेक्ट करने वाला, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, तो इस टाइप से जो पूरे रास्ते होते हैं ना उनको हम रूट बोलते हैं। कई सेंचुरीज तक सिल्क और स्पाइसेस आने लगे, चाइना से यहां तक आ रहे थे, है ना भाई। देखो चाइना से जापान में गया, अब चाइना से यूरोप में भी आएगा। अब जैसे यूरोप में आएगा ना, यूरोप वाले पागल हो जाएंगे और यूरोप वाले पूरी दुनिया में फैला देंगे। तो चाइना ने जो बिल्कुल फेंका था ना यहाँ पे कि ये लो, यूरोप उसमें पागल हो जाएगा और बिल्कुल दीवाना हो जाएगा उसका। सुनते जाओ तुम। इलेवंथ सेंचुरी में क्या हुआ कि चाइनीज पेपर जो था वो यूरोप पहुंच गया। जो चाइना में पेपर बना था अच्छी क्वालिटी का, वो यहां पर पहुंच गया। मार्को पोलो जो कि एक बहुत ही बढ़िया एक्सप्लोरर था भाई, ये ध्यान से सुनो, मार्को पोलो है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल। अगर तुमको बोला जाए कि चाइना से यूरोप में पहली बार print culture या फिर पहली बार चाइनीज पेपर या फिर पहली बार जो पूरा कल्चर है प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी कौन लेके आया था, ये लाया था मार्को पोलो। मार्को पोलो कौन था? बढ़िया एक्सप्लोरर था, ठीक है। मार्को पोलो वही इंसान था जो बिल्कुल बोलता ना चल ब्रो पहाड़ पे चलते एक्सप्लोर करते जिंदगी, तो ये वही था। इसने क्या किया, ईयरफोन्स लगाया अपने कान के अंदर और गाना बजाया, फिर से उड़ चला, ठीक है, और बिल्कुल फिर से उड़ चला के चक्कर में चाइना पहुंच गया और वहां से वापस आ गया। मजाक कर रहा हूं, ईयरफोन्स नहीं होते थे पर फिर भी ये एक्सप्लोरर थे। अभी के एक्सप्लोरर कैसे हो गए, रील्स पे एक्सप्लोरर हो गए, सिर्फ रील्स बनाने का काम करते हैं। तब एक्सप्लोरर असली एक्सप्लोरर थे क्योंकि वो बड़ी बड़ी शिप्स में बैठ के जाते थे, महीनों महीनों सालों सालों तक ट्रेवल करते थे और फिर आते थे अपनी कंट्री में कुछ ना कुछ ज्ञान लेके, ठीक है। अभी तो क्या है, रील बना दी, ठीक है। <laughs> खैर चलो, ये कई सालों के एक्सप्लोरेशन चाइना तक रहा और चाइना से फिर इटली में आ गया, और इटली में आने के बाद ये वुड ब्लॉक प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी लेके आए। वुड ब्लॉक प्रिंटिंग क्या होती है, वही कि भाई लकड़ी के ऊपर मतलब ये लकड़ी होगी और उसके ऊपर लेटर्स होंगे और उस पर जब तुम घिसोगे ना तो लेटर्स प्रिंट होना चालू हो जाएंगे। बिल्कुल बेसिक से टेक्निक थी। अब देखो क्या हुआ कि सबसे पहले लग्जरी एडिशंस बनने लग गए, ठीक है, on very expensive vellum. Vellum क्या होता है भाई, वेलम होता है एनिमल स्किन, ठीक है, ये क्या होता है, एनिमल स्किन। तो अब तुम खुद सोचो कि जब यूरोप में आया तो देखो प्रिंट एक ऐसी चीज थी जो कि शुरू से ही सिर्फ अमीरों के पास में थी, धीरे धीरे करके गरीबों के पास में आई। तो अभी जब यूरोप में नई नई चीज आई तो सोचो, तुम खुद सोचो, अगर इंडिया के अंदर एकदम से कोई नई चीज आ गई है ना, मान लो कि एकदम से लेट से कि बिल्कुल कार्स आ गई, तो इनिशियली जब कार्स आई थी इंडिया में तो सिर्फ अमीर लोगों के पास में थी, है ना, तो धीरे धीरे करके सब लोगों के पास में आ गई। तो सिमिलरली जब प्रिंट वहां पर पहुंची तो लोगों का दिमाग फट गया, बोले कि भाई ये तो बहुत तगड़ी चीज है, है मतलब हाथ से लिखने की जरूरत ही नहीं, बार बार डायरेक्टली प्रिंट कर सकते हो, है ना। तो ये टेक्नोलॉजी लोगों को दिमाग में बैठ गई, तो अमीर लोगों ने इसको करना चले गया। अमीर अमीर लोगों ने सोचा कि यार ये है ना, ये सब बेसिक हमको पसंद नहीं आएगा। जैसे कि इंडिया के अंदर कार्स आई होंगी तो अमीर लोगों ने बोला यार ये क्या कार लेके आएगा, इस पे जाओ सोने जवाहरात की वो लेके आओ, इसको सोने से पेंट करो या फिर गोल्ड प्लेटिंग करो। तो सिमिलरली अमीरों ने बोला कि भाई थोड़ा लग्जरी एडिशन बनाओ, तो लग्जरी एडिशन बना वेलम के थ्रू। वेलम क्या होता है, एनिमल स्किन। एनिमल स्किन के कवर्स होते थे उसके ऊपर, ठीक है।
और ये सिर्फ अमीर लाइब्रेरीज में मिलता था, ठीक है, जहां पर और प्रिंटेड बुक्स चीप वल्गैरिटीज, ठीक है, तो कई बार चीप वल्गैरिटीज भी उसके अंदर थी, ठीक है, चलो तुम समझ रहे हो ना बात को, ओके। कई सारे मर्चेंट और स्टूडेंट्स जो थे वो सस्ते मटेरियल पढ़ने लगे, तो शुरू शुरू में तो सिर्फ अमीरों के पास थी, अब धीरे धीरे करके सब लोगों के लिए आने लगे, मतलब चीपर एडिशन भी बढ़ने लग गए। स्क्राइब्स और skilled handwriters were no longer solely employed by wealthy influence. देखो बेसिकली होता क्या था कि स्क्राइब्स, स्क्राइब्स मतलब वो लोग जो कि स्किल्ड हैंडराइटर्स थे। क्या होता था पुराने जमाने में कि जो राजा महाराजा हैं, जो अमीर यूरोपियंस थे, वो क्या करते थे कि जैसे अभी के टाइम पे लोग ड्राइवर हायर करते हैं, कपड़े कपड़े धोने वाला हायर करते हैं, है ना, झाड़ू पोछा वाला हायर करते हैं, इलेक्ट्रिशियन हायर करते हैं, उस टाइम पे लोगों ने सिर्फ लिखने वाले लोग हायर कर रखे थे। मतलब मैं एक बहुत ही अमीर यूरोपियन हूं, तो मैंने क्या किया था, एक बंदा रख रखा था जो कि सिर्फ राइटिंग करेगा और मेरे लिए राइटिंग करेगा, मतलब जो बहुत ही बढ़िया फेमस बुक्स होंगे ना वो बुक्स लाएगा, वो उन बुक्स में से देख देख के अपनी बुक में छापेगा और मेरे लिए स्पेशल एडिशन बनाएगा, कस्टमाइज्ड। ये रही थी शौक होते थे लोगों के। तो पहले स्क्राइब्स जो थे या पहले जो स्किल्ड हैंडराइटर्स थे, इनको सिर्फ अमीर यूरोपियंस वो करते थे, पर जैसे जैसे प्रिंट का कल्चर जो है वो गरीबों तक भी या नॉर्मल मिडिल क्लास लोगों तक फैलने लगा, तो प्रिंट की डिमांड बढ़ने लगी। अब अगर प्रिंट की डिमांड बढ़ने लगी तो ये जो स्क्राइब्स की डिमांड है, इनकी ये भी इनकी मतलब इनकी भी डिमांड बढ़ने लगी। लोगों ने बोला कि भाई स्क्राइब्स सबको चाहिए, सिर्फ अमीर लोगों को थोड़ी रख सकते हैं। तो इसलिए स्क्राइब जो है अब सिर्फ वेल्दी पैटर्न्स नहीं रखते थे, पर ये जितने भी बुक्स बुक सेलर्स थे ना, वो बुक सेलर्स भी अपने पास रखने लग गए। करीब करीब पचास स्क्राइब जो थे वो एक बुक सेलर के लिए काम करता था। तो मान लो मैं एक बड़ा बुक सेलर हूं, तो मैंने पचास स्क्राइब्स को एम्प्लॉय कर लिया, तो अब सिर्फ ये शौक नहीं बचा, ये बिल्कुल धंधा बन गया। अब गुटनबर्ग आते हैं। गुटनबर्ग सबसे इंपॉर्टेंट नाम है। गुटनबर्ग एक बड़े ही अमीर मर्चेंट का बेटा था, है ना, और इसके पास मतलब गुटनबर्ग एक ऐसा आदमी जिसको हमको याद रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसने बहुत ही सारी चीजें चेंज की, है ना, और ये इसको बाद में धीरे धीरे करके लोगों ने भगवान बना दिया, ठीक है। गुटनबर्ग क्या है, पहली बात तो ये समझ लो कि गुटनबर्ग एक ऐसा आदमी जिसका पैसे की कोई कमी नहीं है, पर गुटनबर्ग जो है उसने बचपन से ही वाइन और ऑलिव प्रेसेस देखी है। मतलब वाइन प्रेसेस मतलब जिसमें वाइन बनती है, बिल्कुल हाइड्रोलिक प्रेस जो हम बोलते हैं ना, वैसे बहुत ही खतरनाक प्रेस है, या ऑलिव प्रेस जिससे ऑलिव ऑयल बनता है। क्योंकि ये बड़े एक मर्चेंट का बेटा है, बड़े एग्रीकल्चर एस्टेट में ग्रो हुआ है, तो इसको ऐसी अमीर चीजों की नॉलेज थी। अब इसने क्या किया, the first printed book with the new system was Bible. इसने क्या किया, इसने प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की। अभी तक हमने सिर्फ प्रिंटिंग ब्लॉक्स या वुडन ब्लॉक्स के थ्रू प्रिंटिंग देखी। इस व्यक्ति ने क्या किया, इस व्यक्ति ने प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की। इसने सोचा कि भाई इसका जो बचपन से नॉलेज था, बचपन से नॉलेज और जो पैसा था इसके पास में, तो इसके पास में हमेशा से ये ऑलिव प्रेस और वाइन प्रेस का नॉलेज तो था ही। इसने सोचा कि भाई ऑलिव प्रेस के अंदर भी भाई हम हार्ड प्रेस कर रहे हैं, तो सिमिलरली हम कुछ ऐसा कर सकते हैं ना कि कुछ कुछ फॉन्ट्स बना दें और बिल्कुल उसको प्रेस के थ्रू पेपर पर प्रिंट करना चालू कर दें। तो प्रिंटिंग प्रेस जो सबसे पहले आया ना, प्रिंटिंग प्रेस वर्ड, ये गुटनबर्ग के थ्रू आया, ठीक है। Gutenberg and the printing press, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहीं से मार्क कर देता हूं मैं, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या हुआ था, इसने क्या किया था कि production of hand written manuscript could not satisfy ever increasing demand for books. Basically शुरू में क्या होता था कि हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट होती थी, मतलब जो हाथ से लिखी हुई होती थी। अब हाथ से तो लिख दी, मैंने मान लो हाथ से लिख लिख के दस कॉपी बना के भेज दी। अब अगर मान लो हजार लोगों की डिमांड है तो मैं हजार लोगों के लिए हाथ से लिख लिख के तो बना नहीं सकता हूं, ये तो मेरे लिए बिल्कुल, मैं तो पॉसिबल ही नहीं ना मेरे लिए। अगर मैं दस लोगों को भी रख दूं तो भी इतनी जो हैवी डिमांड होगी उसको मैं कैसे कैटर करूंगा, ठीक है। तो इसलिए इसको पता था कि भाई ऐसा तो नहीं हो पाएगा, तो कुछ ना कुछ तो टेक्नोलॉजी लानी पड़ेगी। तो यूरोप के अंदर क्या हुआ, यूरोप के अंदर भी वुड ब्लॉक्स चालू होने लग गए through print textiles, playing cards, religious pictures, है ना। जो वुड ब्लॉक्स हम चाइना से लेके आए थे जिसके थ्रू प्रिंटिंग होती थी, ऐसे वुड और ब्लॉक्स को ऐसे रब करके, वो चीज यहां पर आ गई। अब यहां पर वो वैसे फेमस होने लगी धीरे धीरे, है ना। पर अब गुटनबर्ग को लगा कि हम ना एक बढ़िया चीज बनाते हैं जिसको बोलते हैं प्रिंटिंग प्रेस। तो प्रिंटिंग प्रेस इसने बनाया फोर्टीन थर्टीज में, ठीक है। प्रिंटिंग प्रेस के अंदर क्या होता था कि with the adaptation of technology the existing art of producing books by hand was not entirely displaced. मतलब इससे पूरा का पूरा हाथ वाला काम बंद नहीं हुआ था। अभी कैसा है कि बिल्कुल हैंड फ्री प्रिंटिंग होती है, पर तब हैंड फ्री नहीं होती थी, तब भी थोड़ा हाथ थोड़ा मैन वर्क लगता था, पर फिर भी काफी हद तक प्रिंटिंग प्रेस से होता था, ठीक है। बुक्स कहते जैसे अमीर जो थी, अमीर लोगों के लिए क्या होता था कि जैसे मान लो कि प्रिंटिंग प्रेस में बुक्स प्रिंट हो रही थी ना, तो समझ गए ना, प्रेस हो के बुक्स प्रिंट होती थी, मतलब लेटर्स थे, फॉन्ट्स थे, वो प्रेस होते थे और प्रिंट हो जाता था पेज। तो इसके अंदर भी अमीर लोगों ने सोचा कि भाई ये तो सब लोगों के लिए एक्सेसिबल हो जाएगा अगर इतना ही सस्ता होगा तो, तो इसलिए हमारे लिए कुछ एक्स्ट्रा एडिशन था। तो अमीरों की हमेशा से अलग अलग ख्वाहिश थी, रईसों के ठाट थे। उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि भाई पेज में तुम प्रिंटिंग यहां कर दो, ये वाला पोर्शन खाली रहने दो और इस पोर्शन के अंदर मुझे पेंटिंग बना के दो बढ़िया, ठीक है, मेरे घर वालों की दो या फिर बढ़िया सी कस्टमाइज पेंटिंग दो। तो हर एक अमीर के लिए कस्टमाइज बुक्स बनने लगे जो कि और महंगे में बेची जाती थी, ठीक है। ये 1450 और 1550 के बीच में प्रिंटिंग प्रेसेस कई सारी कंट्री कई सारी कंट्रीज में आने लगे यूरोप में। यूरोप एक बड़ा सा कॉन्टिनेंट है, इसमें बहुत सारी कंट्रीज हैं, तो यूरोप में जैसे जैसे धीरे धीरे करके फैला तो अलग अलग जगहों पे फैलना चालू हो गया, ठीक है। सबसे पहले याद रखो कौन लाया, मार्को पोलो, है ना। मार्को पोलो लेके आया था सबसे पहले, ठीक है। मार्को पोलो सबसे पहले कहां लेके आया, इटली। इटली भी यूरोप की एक कंट्री है, ठीक है। अब धीरे धीरे करके ये चीज आगे बढ़ने लग गई, ठीक है। The shifting hand the shift from hand printing to mechanical printing led to print revolution. अब यहां से शुरुआत होती है प्रिंट रेवोल्यूशन की, कि अभी हमने देख तो लिया कि भाई print culture कैसे चेंज हो गया। अब ये जो print culture जैसे ही आया वैसे ही क्या क्या चीजें दुनिया में चेंज होने लगी वो अब हम देखेंगे। कई सारे यूरोप में लिटरेसी रेट बढ़ने लग गया। ऑब्वियसली बात है, अगर बुक्स इतनी एक्सेसिबल हो जाएगी तो लिटरेसी रेट बढ़ जाएगा ना। पहले सिर्फ अमीर लोग बुक्स देख पाते थे, अब ये जो प्रिंटिंग प्रेस गुटनबर्ग ने बनाया इसके कारण गरीब से गरीब आदमी भी बहुत ही कम दाम पे अफोर्ड कर सकता था बुक्स को। तो जब अफोर्ड कर सकता तो लिटरेसी रेट बढ़ने लगे। पहले हम लोग पढ़े लिखे होते नहीं थे, तो पहले जो था सेवनटीन एंड एटीन सेंचुरी में सिक्सटी टू एटी परसेंट हो गया, पहले सिर्फ तीस चालीस परसेंट था, ठीक है। लिटरेसी रेट इतना बढ़ गया। चर्चेज जो थे उनके जो denomination setup in school and villages carrying literacy, तो basically churches of different denomination denominations क्या करने लगे कि ये भी अलग अलग जगह पर अपनी जो नॉलेज थी उसको फैलाने के लिए स्कूल सेटअप करने लगे। अगर स्कूल सेटअप होंगे तो ऑब्वियसली बात है लिटरेसी रेट भी बढ़ेगी। और ये सब किसकी बदौलत है? ये सब उस print culture की बदौलत है। और ये print culture में रेवोल्यूशन किसकी बदौलत है? गुटनबर्ग की बदौलत है, जिसने प्रिंटिंग प्रेस बना डाली। कहां से सीख के? ऑलिव प्रेस और वाइन प्रेस। किसका बेटा था? अमीर एक आ, अमीर मर्चेंट का बेटा था, कपड़ों के मर्चेंट का, ठीक है। और एग्रीकल्चर एस्टेट भी थे इसके, ठीक है। ऐसे कर करके रिवीजन कराता चलूंगा, चिंता मत करो। देखो मुझे पता है कि तुम लोग बीच में कुछ चीजें भूल जाते हो, इसलिए मैं रिकॉल करवाने का काम करता हूं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं कहानी के अंदर पूरी एनर्जी के साथ में।
अब देखो सिर्फ, अब देखो प्रिंट टेक्नोलॉजी तो मिल गई है ना। अब जैसे अभी वीडियो है, यूट्यूब है, तो यूट्यूब के अंदर वीडियो डालने की टेक्नोलॉजी तो मिल गई, पर पहले सिर्फ एक टाइप के वीडियो बनते होंगे। जैसे मान लो कि पहले सिर्फ और सिर्फ न्यूज चैनल के वीडियो बन रहे, धीरे धीरे एक और कैटेगरी आ गई टेक्नोलॉजी, और टेक्नोलॉजी लोगों ने टेक वीडियोस बनाना चालू कर दिया, लोगों ने एजुकेशन वीडियोस बनाना चालू कर दिया, लोगों ने कॉमेडी वीडियो बनाना चालू कर दिए, ठीक है, वेब सीरीज बनना चालू हो गई, पूरी पूरी मूवीज आना चालू हो गई। तो जब एक टेक्नोलॉजी आती है तो उसके अंदर और ग्रोथ भी होती है विद टाइम, ठीक है। तो कई सारे अलग अलग टाइप से लिटरेचर आना लग गया। अब देखो जैसे कि ये कंटेंट बना रहा हूं, जैसे ये वीडियो बना रहा हूं, तो ये जो वीडियो ये तुम लोगों को टारगेट कर रहा है, मतलब ये किसको टारगेट कर रहा है, क्लास टेंथ या class nine tenth class eleven twelfth के बच्चों को, स्कूल स्टूडेंट्स को। वैसे ही अगर कोई और वीडियो है जो कि कॉलेज वाले बच्चों के लिए बना है तो वो तुमको टारगेट नहीं कर रहा है, वो उनको टारगेट कर रहा है। तो ऐसे धीरे धीरे करके टारगेटेड प्रिंटिंग चालू हो गई कि भाई हम कुछ ऐसी चीज प्रिंट करेंगे जो कि सिर्फ इस टारगेट ग्रुप के लिए। मेरा ये जो कंटेंट है कोई कॉलेज वाला बच्चा देखने नहीं आएगा अनलेस एंड अनटिल बहुत ही फुर्सत में, ठीक है। जैसे मेरे साथ डिबार हो रखा है वीडियो बना बना के, जिसको डिबार ही कर दिया कॉलेज ने, अगर वैसा फुर्सत है तो जरूर आके देखेगा, पर कोई भी दूसरा कॉलेज का बच्चा नहीं आएगा। सिमिलरली तुम्हारे पेरेंट्स कभी मेरा वीडियो देखने नहीं आएंगे, उनको क्या लेना देना print culture का, दसवीं क्लास के उनको क्या लेना देना, ठीक है। पर मेरा टारगेट तुम लोग हो, मेरा कंटेंट तुम तक पहुंचना चाहिए, मुझे उनसे फर्क नहीं पड़ता। तो सिमिलरली ऐसी प्रिंटिंग बढ़ने लगी, ठीक है। Almanacs on ritual calendars along with ballads and folk tales. Ballads क्या होता है? बलाड्स मतलब कि ऐसा समझो कि जब भी हम किसी कहानी को, पुरानी फोक टेल को पोएम के थ्रू इस टाइप से हम पूरी इंसिडेंट को डिस्क्राइब करते हैं, या बिल्कुल ऐसे इंटरेस्टिंग वे में थोड़ा ऐसा लोगों का ध्यान लेके, ठीक है, उसको हम बलाड बोलते हैं। आज भी तुमने सुना होगा कई जगह पे बलाड होता है। इंग्लैंड में पेनी चैप बुक्स आती थी। पेनी चैप बुक्स मतलब पेनी से ही समझ में आ रहा है कि पेनी मतलब कौड़ियों के दाम, मतलब बहुत ही सस्ती मिलती थी, है ना। क्या होता था कि पेटी पेडलर्स नोन एज चैपमैन। तो बेसिकली ध्यान से सुनो, इंग्लैंड के अंदर चैप बुक्स होती थी जो कि चैपमैन लेके घूमते थे। चैपमैन क्या होते हैं? पेडलर्स। पेडलर्स का मतलब क्या होता था? जो कि इसको एक एक पेनी में बेच देते हैं ताकि अब गरीब लोग भी खरीद पाए। तो देखिए बेसिकली क्या हो रहा था, इंग्लैंड के अंदर प्रिंटिंग की डिमांड बढ़ रही थी, तो अब क्या हुआ, पेडलर्स इमर्ज होने लगे। पेडलर्स मतलब वो लोग जो कि चल मतलब सड़क पे बुक्स बांटते। तुम देखते हो आज की डेट में भी तुमको देखिएगा कि कई सारे लोग हैं जो जो चौराहों पर या फिर सिग्नल्स पर बुक बेचते हैं। उन तो जो ऐसे लोग होते हैं ना जो घर घर जाके किताबें बेचते हैं, आज भी बहुत सारे लोग हैं जो घर घर जाके किताबें बेचते हैं, तो ऐसे लोगों को हम पेडलर्स बोलते थे। पेडलर्स को हमने नाम दिया था चैपमैन। ये क्या बेचते थे? दे चैप बुक्स बेचते थे। चैप बुक्स मतलब कि बहुत ही सस्ती बुक्स होती थी जो कि बिल्कुल कौड़ियों के दाम मिलती थी, जो कि गरीब आदमी भी खरीद सकता है, ठीक है। तो ये चलते फिरते बुक्स बेचा करते थे, अपने झोले में लेके जाते थे पचास बुक्स और पचास बुक्स बेचा करते थे, ठीक है। चलो, फ्रांस के अंदर Billets bleu low price books. देखिए बेसिकली इसमें नाम से समझ आएगा कि ये लो प्राइस थी और नाम से समझ आ रहा है कि इसमें ब्लू कलर के कवर्स थे, तो ये सस्ती बुक भी बहुत फेमस होने लगी। Romances printed on four to six pages, छोटी छोटी किताबें भी बढ़ने लगी। छोटी छोटी मतलब यार ऑब्वियस बात है, गरीब इंसान मोटी किताब तो अफोर्ड कर नहीं सकता है और उसके पास में इतना टाइम भी नहीं है, वो क्या करेगा भाई, मान लो कि कहीं ट्रैवल कर रहा है तो उसने इतनी देर में चार पांच पन्नों की बुक पढ़ ली छोटी छोटी, ठीक है। एटीन सेंचुरी से पीरियोडिकल प्रेस डेवलप होने लगा। पीरियोडिकल प्रेस मतलब अरे भाई जो चीजें पीरियोडिकल आती है ना, जैसे न्यूज़पेपर क्या है, न्यूज़पेपर is a periodical. हर वो चीज जो कि एक हर पीरियड के इंटरवल में आ रही है उसको हम पीरियोडिकल बोलते हैं। जैसे मैगजीन, अगर कोई मैगजीन वीकली आ रही है तो वो क्या हो गई, पीरियोडिकल हो गई। अगर कोई न्यूज़पेपर डेली आ रहा है तो वो क्या हो गया, पीरियोडिकल आ गया। मतलब वो चीज जो ऑकर होती रहती है हर पीरियड के अंदर अंदर, उसको हम बोलते हैं पीरियडिकल प्रेस। धीरे धीरे ये फेमस होने लगे, ठीक है, करंट अफेयर्स, एंटरटेनमेंट सब आने लग गया, जर्नल्स और न्यूज़पेपर्स आने लग गए, ठीक है। फिर आइजैक न्यूटन की जो डिस्कवरी थी वो भी आने लग गई साइंटिफिकली माइंडेड रीडर्स के लिए, है ना भाई। आइजैक न्यूटन ने जो, जो सारी चीजें, अभी तो हमको पता है कि न्यूटन के तीन लॉज ऑफ मोशन होते हैं, ये होता है ग्रेविटेशन का लॉ होता है, फलाना ढिमकाना होता है, पर उस टाइम पर लोगों को पहुंचाना बहुत मुश्किल था, तो ये प्रिंट के कारण ही हो पाया था, जो पीरियोडिकल वीकली आती थी उनके कारण, ठीक है। Thomas Paine, Voltaire, Jean Jacques Rousseau, अगर तुम लोगों ने नाइन्थ में फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ा होगा तो तुम्हें पता होगा रूसो ने भी एक बुक लिखी थी बहुत ही फेमस, ठीक है। तो इनके जो आइडियाज थे ये सब बटने लग गए धीरे धीरे। इनके जो आइडियाज थे, the science, reason and rationality found way in popular literature. देखो ये रैशनलिटी वर्ड तुम्हें आगे बहुत देखने को मिलेगा। रैशनलिटी मतलब कि भाई लोगों के अंदर ना जागरूकता भी आई है ना, सिर्फ एंटरटेनमेंट की बात नहीं थी कि सिर्फ हंसी ठिठोली कर ली और किताबें रख दी, इससे जेन्युइन चेंजेस है सोसाइटी के अंदर जो आज तक हमको देखने को मिलता है, वो क्या क्या है वो हम देखेंगे आगे, ठीक है। Tremble therefore tyrants of the world, बड़ा ही इंपॉर्टेंट एक स्टेटमेंट है जो कि किसने दिखा है, किसने बोला है, लुई सेबेस्टियन मर्सियर। इस व्यक्ति ने ये एक स्टेटमेंट बोली है, tremble therefore tyrants of the world, ठीक है। अब यहां से शुरुआत होती है भैया कि प्रिंट ने कैसे अच्छे अच्छों की सरकार गिरा दी, प्रिंट ने कैसे गरीब से गरीब इंसान की जो सोच थी उसको आगे लोगों तक पहुंचाया, प्रिंट ने कैसे अत्याचारियों को नीचे गिरा दिया। क्योंकि अभी तक क्या हो रहा था कि प्रिंट, जब तक प्रिंट नहीं था, तुम सोचो कि मैं एक राजा हूं और कोई भी ऐसा, अब फोन, व्हाट्सएप, प्रिंट व्रिंट कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, तो मेरी जो प्रताड़नाएं हैं, मैं जो गंदे काम करूंगा वो लोगों तक पहुंचेंगे कैसे? आम जनता के लिए तो मैं भगवान हूं ना, पर हो सकता है ना कि मैं अपने, अपने महल के अंदर कुछ गंदी हरकतें कर रहा हूं, वो आम जनता को नहीं पता, तो उनके लिए तो मैं भगवान ही हूं। तो ऐसी चीजों को बाहर निकालने के लिए किसने, किन लोगों ने, जो राजा के आसपास लोग होंगे उन्होंने कुछ कुछ छापा होगा, छापा कैसे? प्रिंट के कारण। तो जब तक प्रिंट नहीं था तब तक ऐसे लोग अपनी जो बिल्कुल मनमानियां करे तो करते रहे, पर जैसे ही प्रिंट आ गया वैसे ही अच्छे अच्छे लोगों के खिलाफ क्वेश्चंस उठने लग गए, है ना, क्योंकि आम जनता को किताबें मिल गई, आम जनता ने पढ़ा कि ओ भाई साहब ये जिस राजा को मैं भगवान मान रहा हूं ये तो ऐसा निकला। जब तक ये किताब नहीं होती तब तक उसको कैसे पता चलता कि राजा ऐसा है? तो प्रिंट के कारण ही चीज आई ना। तो इसीलिए ये सेंटेंस का मतलब क्या है? ट्रेम्बल। ट्रेम्बल मतलब थरथरा जाओ, ठीक है, थोड़े थोड़े वो हो जाओ, थोड़े अलर्ट हो जाओ, तुम्हारी बारह बजने वाली है। Therefore tyrants of the world, tyrants मतलब जो भी इस दुनिया के ऊपर अत्याचार कर रहे हैं, अब तुम्हें, अब तुम्हें बिल्कुल कांपने का समय आ गया, अब तुम्हारी जो है फटके चार होने वाली है, ठीक है। क्यों? क्योंकि print culture आ गया है, अब हर एक इंसान तुम्हारे जो अत्याचार है उसके बारे में जान सकेगा। तो ट्रेम्बल, ट्रेम्बल मतलब कांप जाना, थरथरा जाना, बिल्कुल ऐसे डर में रहना कि अरे भाई साहब क्या होने वाला है। टायरेंट्स ऑफ द वर्ल्ड, ठीक है, देयरफॉर मतलब कि अब तुम्हारी बारह बजने वाली है, ठीक है। बुक्स को ना, अ, कई सारी बुक्स को प्रोग्रेस और एनलाइटनमेंट के लिए बहुत सारे लोग मानते थे कि भाई बुक्स जो है हमारे, हम, हमसे बहुत ज्यादा नॉलेज मिलेगा। लुइस सेबेस्टियन मर्सियर ने बोला कि प्रिंटिंग प्रेस जो है वो सबसे ज्यादा पावरफुल इंजन है जिससे प्रोग्रेस और पब्लिक ओपिनियन आ सकता है, ठीक है। On that can sweep despotism away. Despotism मतलब कि किसी भी फॉर्म में एक आदमी का रूल होना, जैसे मोनार्की हो गया, ठीक है, डिक्टेटरशिप हो गया, ये सब क्या है कि एक आदमी अपनी मनमानी कर सकता है। तो इसको भगाने के लिए प्रिंट का बहुत बड़ा हाथ रहेगा, ठीक है। प्रिंट जो है वो लोगों के दिमाग में गुस्सा पैदा करेगा।
इसलिए इन्होंने ये लाइन बोली, ठीक है। Print culture and French revolution. अब देखो फ्रेंच रेवोल्यूशन के अंदर भी print culture का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था, ठीक है। print culture जो है फ्रेंच रेवोल्यूशन के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि फ्रांस के अंदर भी तुम देखोगे कि हमने जब फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ा था नाइन्थ क्लास के अंदर, तब हमने ये चीज देखी थी कि अलग अलग टाइप की नॉवेल्स जो हैं, जैसे जीन जॉक रूसो अभी हमने देखा, फिर अलग अलग पेंटिंग जो है, या फ्रांस को हमने या यूरोप को हमने जो यूरोप रेवोल्यूशन के अंदर भी देखा था कि भाई अलग अलग पेंटिंग से डिनोट किया गया है ना, और अलग अलग जगह से बातें जो है वो फैलना चालू हुई, लोगों के अंदर भावनाएं अलग अलग आने लगी। तो ये सब print culture के कारण ही तो है मेरी जान। सबसे पहले देखो three arguments have been usually put forward, ठीक है। तो अब जैसे ही print culture आया तो print culture आते से ही जो तीन मेन आर्ग्यूमेंट्स हर बुक के अंदर लिखी जाती थी, देखो ऑब्वियसली बात है अब लोग जो है जागरूक होने लग गए, अब लोगों को असलियत बतानी है, ठीक है। अब जो असलियत है तो लोगों के दिमाग में जब आई तो सबसे इंपॉर्टेंट तीन आर्ग्यूमेंट्स पैदा हुए। पहला कि प्रिंट से जो एनलाइटमेंट थिंकर्स का आइडियाज थे वो पॉपुलर होने लग गए, ठीक है। इनकी जितनी भी राइटिंग थी, ठीक है, वो सब provided a critical commentary of tradition, superstition, despotism. इसका मतलब इन्होंने क्रिटिसाइज करना चालू कर दिया। जो भी लोग ऐसे थे जो कि असली में थिंकर्स थे, उन लोगों ने क्रिटिसाइज करना चालू कर दिया कि भाई किसी भी चीज को, है ना, मान लो कोई रिलीजन भी है, मान लो अगर कोई चर्च कोई सी चीज कर रहा है तो इसके अगर कुछ प्रैक्टिसेस गलत है तो पहले कोई आवाज नहीं उठा सकता था, सबको लगता था कि भाई यही सही है। पर अब चूंकि जो अच्छे इंटेलेक्ट सोचने वाले लोग जिनमें बहुत ज्यादा नॉलेज है, अब जब उन्होंने किताबों के फॉर्म में ये चीज आगे रखना चालू कर दी कि भाई चर्च जो ये कर रहा है गलत चीज है, ये गलत है, राजा की ये भावना गलत है, राजा ने ऐसा बोला है गलत है, जब ये सारी चीजें आम जनता तक पहुंची, उसने पढ़ा कि हाँ भाई ये तो सही कह रहा है, तब धीरे धीरे अंदर लोगों के अंदर भावना चालू हो कि भाई एक्चुअल में जो हमारे साथ हो रहा है वो गलत हो सकता है, ठीक है। They argued for rule of reason rather than custom. इन्होंने अब ये जो पहले आर्ग्यूमेंट यही है कि सबने रूल ऑफ रीजन डिमांड किया। रूल ऑफ रीजन मतलब कि भाई इसका रीजन क्या है, है ना। जैसे हम बोलते हैं ना कि बारह बजे घर से बाहर मत निकलना, इसका रीजन क्या है। बिल्ली काट जाए तो आगे मत बढ़ना, इसका रीजन क्या है, ठीक है। फिर आ, को बहुत सारी चीजें होती है, मतलब जैसे कि कोई भी छोटी मोटी चीज हो तुमको पता ही है, ठीक है। जैसे कि बहुत सारी धारणाएं ये भी बोलती है कि जब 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 भी एक लड़की मेंस्ट्रुअल साइकिल में होती है, उसके पीरियड चल रहे होते हैं, तो she should not go into the kitchen या इनटू द टेम्पल. इसके रीजन क्या है? पहले लोग मानते थे, बाद में भी मानते हैं, पर लोगों ने तब बोला कि भाई मान तो लेंगे पर अब रीजन तो बताओ। तो ये जो थी, ये जो वो wrong number, oh my God, देख रहे हो तुमने उसमें जो रॉन्ग नंबर लगता है, रॉन्ग नंबर पे लोगों ने क्वेश्चन लगाना चालू कर दिया कि भाई रॉन्ग नंबर है तो, ठीक है। इन्होंने बहुत सारी सेक्रेड अथॉरिटी को भी टारगेट किया, मतलब चर्च तक को टारगेट किया कि चर्च जो काम कर रहा है वो गलत काम कर रहा है, चर्च के अंदर जो प्रीस्ट है वो ये चीजें गलत है, ठीक है। चलो चलो बहुत ही बढ़िया। दूसरा, print created a new culture of dialogue and debate. अब लोग डिबेट कर सकते हैं, अब लोग जो है वो अलग अलग प्रकार से अपनी भावनाओं को रख सकते हैं। सिर्फ रिलीजन की बात नहीं कर रहा हूं, इसके अलावा भी मान लो किसी का ऐसा कहना है कि फैक्ट्रीज आनी चाहिए, किसी का ऐसा कहना चाहिए कि पेड़ उगाने चाहिए, अब वो दोनों डिबेट कर सकते हैं। ये बोलेगा कि फैक्ट्रीज अच्छी है, ये बोलेगा पेड़ पौधे अच्छे हैं, ठीक है। तो ऐसे करके डिबेट हो सकता है, तो इससे और नए चीजें आ सकती है। सेवन बाय, अब देखो तीसरा, बाय सेवनटीन थर्टी, देखो तुमको भाई रीड तो करते चलना, मैं तुमको समझाते जा रहा हूं। Outpouring of literature that mocked royalty and criticise their morality. अब जो है मॉकिंग चालू हो गई, मतलब जो तुम ट्रोल देखते हो ना आजकल, जो मीम्स देखते हो, ये मीम्स तो है ना सब बच्चों वाले, असली मीम्स तो तब छपते थे भाई जब हाथ से लोग मीम कैरिकेचर बनाते थे। तो ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, कार्टून और कैरिकेचर। तो तीन टाइप के मेजर आर्ग्यूमेंट्स थे। पहला तो ये कि रूल ऑफ रीजन चाहिए, दूसरा ये कि अब डिबेट होना चालू हो गया, और तीसरा ये कि अब मॉकिंग चालू हो गई, मतलब अब लोगों का मजाक भी बढ़ना चालू हो गया, ठीक है।
चलो, और ये अंडरग्राउंड बड़ी चलती थी, है ना, क्योंकि भाई सामने के सामने तो कोई बेच नहीं सकता, भाई राजा की बुराई कोई सामने तो बेचेगा नहीं, तो ये अंडरग्राउंड थोड़ी बिकने लग गई। अब नाइनटीन सेंचुरी तक यूरोप के अंदर जो लिटरेसी रेट है वो बढ़ने लगे। नाइनटीन सेंचुरी मतलब 1800 से लेकर 1900 का जो समय था, ये जो 100 साल थे, इसके अंदर लिटरेसी रेट यूरोप के अंदर बहुत हाई हो गया। अब इसके अंदर तीन मेजर ग्रुप थे, चिल्ड्रन, विमेन, वर्कर्स। देखो अभी तक जो हमने देखा वो तो सब जगह हम देखते हैं कि हर जो चीज आती है वो सबसे पहले उसको एंजॉय करने के लिए मैन ही खड़े होते हैं। तो मैन ने तो अपना कर लिया सब कुछ, मैन को समझ में आ गई, डिबेट कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, पर कैसे ये चीज चिल्ड्रन मतलब बच्चे जिनका कोई लेना देना नहीं सोसाइटी में, मतलब है पर अभी वो बच्चे ही हैं, पर उन बच्चों के ऊपर भी कैसे प्रिंट ने अपना वो छाप छोड़ी, विमेन के ऊपर क्या छाप छोड़ी, जो पुअर वर्कर्स थे, मतलब जो गरीब फैक्ट्री में काम करने वाले हो गए या फिर किसी भी छोटी छोटी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में काम करने वाले हो गए, छोटे खेती बाड़ी करने वाले हो गए, वो सारे वर्कर्स के अंदर कैसे काम आता। तो सबसे पहले चिल्ड्रन की बात करते हैं। तो ऑब्वियसली बात है चिल्ड्रन स्कूल तो आता था तो स्कूल की टेक्स्ट बुक्स प्रिंट होती थी, तो सबसे पहले चिल्ड्रन की जिंदगी में या print culture की जिंदगी में टेक्स्ट बुक्स बड़ी इंपॉर्टेंट थी। दूसरा, चिल्ड्रंस के लिए ना सबसे पहले ये क्वेश्चन बन सकता है, वन नंबर का, ध्यान से सुनो, एक मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है कि बच्चों के लिए सबसे पहली डेडिकेटेड प्रेस कौन सी बनी, कि भाई ये एक प्रिंटिंग प्रेस है जो कि डेडिकेटेड सिर्फ बच्चों के लिए ही मैगजीन है, बच्चों के ही नॉवेल्स बनाएगी, है ना। अभी तक जो हमने देखी वो तो सब मुद्दे पे बात करी, पर डेडिकेटेड सिर्फ बच्चों के लिए कौन सी बनी सबसे पहले, वो बनी थी फ्रांस में, फ्रांस में 1857 के अंदर, ठीक है। ये किसने बनाई थी भाई, ग्रिम ब्रदर्स ने, ग्रिम ब्रोस लिखा है ना तुम्हारे लिए, तो ग्रिम ब्रदर्स जो थे, ये ध्यान रखो, ये वर्ड याद रखो, सबसे पहले बनाने वाले कौन थे बच्चों के लिए डेडिकेटेड प्रेस, ग्रिम ब्रदर्स। कब बनाई, 1857 में। कहां बनाई, फ्रांस के अंदर। तीन चीजें याद हो गई, एक नंबर का मिल गया तुमको यहीं पे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने जितनी भी फोक टेल्स थी, जो फोक टेल्स पेजेंट से मिली थी, है ना, जो रिटर्न फॉर्म में थी या जो सुन सुन के उन्होंने पता करी थी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसकी स्टोरीज बनाना चालू कर दी, ठीक है। उन्होंने स्टोरी सेटअप करनी चालू कर दी 1812 के अंदर, ठीक है। और इन्होंने क्या अलग किया, इन्होंने उसमें से वल्गर चीज हटा दी। इनको लगा कि बच्चों को बेच रहे हैं तो जिसमें एडल्ट वाला कंटेंट लगा, जो भी वल्गर हो गया, गाली गलौज हो गया, वो सब हटा दो। अभी भी तुम देखते हो ना कि तो एक मूवी तो होती है जो कि एडल्ट होती है, जो तुमको थिएटर में देखने को मिलती है, जिसमें ए लिखा होता है, जब वो टीवी पे आती है तो वो यू ए हो जाती है, मतलब कि वो बच्चे भी देख सकते हैं। तो क्या होता है, इसमें से गालियां हटा दी गई होंगी, इसमें से थोड़े ऑब्सीन सीन्स हटा दिए गए होंगे जो कि अच्छे सीन्स नहीं है बच्चों के लिए, ठीक है। तो ऐसे करके रूरल फोक टेल्स जो थी, जो गांव की फोक टेल्स थी, वो बच्चों में भी पॉपुलर होने लगे, बच्चों में पॉपुलर हो गए तो बच्चे तो भाई जिद करते ही हैं, भाई मेरे मान लो कि मैं, मैंने पढ़ी, मैंने जिद करी कि मम्मी मुझे वो मेरे दोस्त ने पढ़ी, मुझे भी लाके दो बुक, तो ऐसे कर करके आगे बढ़ने लग गया। देखो भाई बहुत ही प्रैक्टिकल चीज है ना, बहुत ही प्रैक्टिकल है, इसमें कोई मैं रॉकेट साइंस नहीं बता रहा हूं, बिल्कुल सिंपल सी बात है, है ना। विमेन, अब विमेन की बात करें, अब विमेन जनरली घर में रहती है, तो तुम सोचो कि विमेन के लिए बुक्स क्यों इंपॉर्टेंट होगी, अरे भाई टाइम पास करने के लिए, है ना, दिन भर घर में करें क्या, तो दिन भर उनका बढ़िया टाइम पास होता था, लेजर वगैरह होता था, और साथ में इनको बहुत सारे मैनुअल्स आने लग गए। जैसे अभी जैसे तुमने देखा होगा ना कि पता नहीं शायद सखी या ऐसी किताबें आती हैं जो घर घर में तुमको मिल जाएगी, तुम्हारी मम्मी ने डेफिनेटली पढ़ी होगी, तो तुम अपनी मम्मी से आके पूछना कि मम्मी ऐसी कौन सी मैगजीन है जो कि सिर्फ आ, मतलब लेडीज के लिए होती है, तो बता देंगे तुमको, शायद सखी नाम है, ऐसा कुछ नाम है, मेरी सखी या इस टाइप की काफी सारी मैगजीन्स हैं, आज भी है, ठीक है। तो उन मैगजीन्स के अंदर क्या होता है, मैनुअल्स होते हैं, बिहेवियर होता है कि मतलब विमेन को कैसे बिहेव करना चाहिए, हाउस कीपिंग मतलब घरेलू टेक्निक्स, बच्चों को कैसे संभालना चाहिए, खाना अच्छा, मतलब वो जो रेसिपीज होती है वो सारी चीजें।
विमेन ने खुद ने अब नाइनटीन सेंचुरी में नॉवेल्स लिखना चालू कर दी। अब देखो जब विमेन ने नॉवेल्स लिखना चालू की तो उन्होंने, उन्हें लगा कि भाई अभी तक तो विमेन को पोर्ट्रे किया गया वो कैसे पोर्ट्रे करते हैं लोग कि भाई विमेन जो है बिल्कुल घर, घर का काम करने के लिए, चूल्हा चौका करने के लिए और कुछ भी नहीं है। पर अब जब विमेन खुद लिखना चालू करेंगे तब वो विमेन की एक अलग ही पर्सनैलिटी आगे आएगी। तो अब जो है मेल, जो मेल्स हैं या जो मेन है वो भी जब उन किताबों को पढ़ेंगे कि उनको पता चलेगा कि भाई साहब एक औरत के दिमाग में यही चलता है, क्योंकि तब तक तो लोगों को पता नहीं था ना कि औरतों के दिमाग में क्या चलता है। वो तो बस आते हैं, घर आते हैं, अपना काम करते हैं, सुबह काम पे निकल जाते हैं। तो ऐसे करके जब विमेन ने बुक लिखना चालू की तो ये भी एक बड़ा मेजर वो था, ठीक है। अब ये क्वेश्चन बन सकता है कि what type of women were shown by the women writers या वुमेन नॉवेल्स, तो ये चार पॉइंट्स है। अब पर्सन विद will, तो अब लोगों को पता चला, मतलब ये जो विमेन है, ऑब्वियसली बात है जब मेन लिखेंगे तो विमेन को हमेशा नीचे ही रखेंगे और अपने आप को ऊपर रखेंगे, अपने आप को सुपीरियर बताएंगे। पर जब विमेन लिखेंगे तब वो अपने नजरिए से लिखेंगे। तो उन्होंने जब लिखना चालू किया तब उन्होंने ये चार चीजों का ध्यान रखा कि हम विमेन को ऐसे पोर्ट्रे करें, मतलब जब जब भी कोई किताब रीड करे तो उसको लगना चाहिए कि विमेन के अंदर ये चार चीजें कौन कौन सी। पहला कि women is a person with will, इसके अंदर ताकत है, इसके अंदर इच्छा शक्ति है। दूसरा स्ट्रेंथ ऑफ पर्सनालिटी, मतलब विमेन की जो पर्सनालिटी जिसको सिर्फ घरेलू माना जाता है कि भाई घर के काम करने के लिए और बाहर कोई इसका रोल नहीं है, वो सिर्फ वहां तक लिमिटेड नहीं है, उसकी पर्सनालिटी में एक स्ट्रेंथ है। जब वो खड़ी होती है ना तो उसमें एक स्ट्रेंथ होती है। डिटर्मिनेशन, भाई डिटर्मिनेशन मतलब विमेन जो है वो डिटरमाइंड होती है कि भाई हमको जो करना है मतलब करना है। चौथा पावर टू थिंक, मतलब विमेन भी सोच सकती हैं। पहले विमेन की राय नहीं ली जाती थी, पर यहां पर विमेन ने बताया कि हम भी सोच सकते हैं। तो ऐसे करके चार आइडियाज विमेन ने आगे फैलाए। फेमस नॉवेलिस्ट कौन कौन, ये भी आ सकता है एग्जाम के अंदर कि भी कौन कौन से फेमस विमेन नॉवेलिस्ट थे। Jane Austen, Bronte sisters, George Eliot, ये तीनों जो थे फेमस, मैंने नाम लिख दिया यहां पर। अब वर्कर्स के अंदर बात करते हैं। देखो वर्कर्स के अंदर क्या हुआ कि वर्कर्स जो है, अब वर्कर्स ऑब्वियसली बात है कि जरूरी नहीं कि सारे वर्कर्स बहुत अमीर होंगे, कई सारे गरीब वर्कर्स भी होंगे, तो इनके लिए कहां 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 काम आएगा? जैसे चिल्ड्रन के लिए स्कूल में काम आया है ना, फिर फोक टेल्स में काम आया, विमेन के लिए घर में जो किताबें थी वहां पे काम आया, मैनुअल्स, हाउस कीपिंग, ठीक है, बच्चों को कैसे संभालना है, अच्छी रेसिपीज, वो सारी चीजों में काम आया। साथ में विमेन ने खुद ने लिखना भी चालू कर दिया। तो वर्कर्स की जिंदगी में प्रिंट जो है या बुक्स जो है वो कहां काम आई? तो भाई देखो नाइनटीन सेंचुरी के अंदर लाइब्रेरीज इमर्ज होने लग गई है ना, व्हाइट कॉलर वर्कर्स और आर्टिसंस, लोअर मिडिल क्लास लोगों के लिए। सेल्फ एजुकेटेड वर्किंग क्लास अपनी कहानियां भी लिखते थे, मतलब कई सारे जो मिडिल क्लास लोग थे जो कि वर्किंग क्लास में थे, जो खुद से एजुकेटेड, जो एजुकेटेड थे है ना, जिन्होंने खुद से पढ़ पढ़ के अपना एजुकेशन हासिल किया था, वो अपनी कहानियां लिखना चालू कर दी थी उन्होंने, ठीक है। जैसे नाइनटीन सेंचुरी के अंदर क्या हुआ, मिड नाइनटीन सेंचुरी में वर्कर्स वर्कर्स ने बहुत सारा रिवॉल्ट किया होगा है ना, तो क्या हुआ कि उनका जो वर्किंग डे था वो छोटा हो गया। मान लो पहले उनकी बारह पंद्रह घंटे की शिफ्ट लगती थी, तो अब उन्होंने रिवॉल्ट कर करके बोला कि भाई हम आठ दस घंटे से ज्यादा काम नहीं करेंगे। तो अब इनके पास में थोड़ा फ्री टाइम होने लग गया। अब फुर्सत में करें क्या, फुर्सत काटे कैसे, फोन तो है नहीं कि रील्स देख ले बैठ के, यूट्यूब तो है नहीं कि भैया प्रणय भाई का वीडियो देख ले, तो वो क्या करते थे, कहानियां सुनते थे है ना, बुक्स वगैरह ले आते थे। अब इन्होंने खुद ने कई सारी पॉलिटिकल ट्रैक्स, मतलब अपनी आइडियोलॉजीज भी लिखना चालू कर दी, क्योंकि भाई प्रिंट एक ऐसी चीज थी कि हर कोई अपने हिसाब से लिख सकता है। तुम सोचो, मेरी बात सुनो, अभी यूट्यूब एक ऐसी चीज है कि यहां पर कोई भी व्यक्ति आके अपना चैनल क्रिएट करके अपने व्यूज एक्सप्रेस करना चालू कर सकता है। इंस्टाग्राम के ऊपर कोई भी अपनी रील्स डालना चालू कर सकते हैं। तो अभी हर एक इंसान के लिए अपनी भावनाओं को व्यक्त करना कितना ईजी हो गया, तब इतना इजी नहीं था, ठीक है। तो तब जब प्रिंट आया पहली बार, तब लोगों को लगा भाई यहाँ पे प्रिंट के थ्रू हम आगे बढ़ा सकते हैं। वरना सोचो अगर प्रिंट भी नहीं था, मोबाइल भी नहीं था, डिजिटल कुछ नहीं था, इंटरनेट नहीं था, ईमेल नहीं था, कुछ भी नहीं था, तो एक आम इंसान कैसे अपनी भावनाओं को आगे लेके जाएगा ना। अब मान लो कि अब कॉन्सर्ट करता है, अब जैसे गांधी जी ने अगर मान लो कोई मीटिंग करवाई है, है ना, कॉन्सर्ट तो नहीं बोलूंगा, पर एक मीटिंग करवाई है जहां पर उन्होंने लोगों को बुलाया तो हजार भीड़, हजारों की भीड़ आ जाएगी, पर एक आम इंसान जब बुलाएगा तो कौन सुनने आएगा उसको, कोई भी सुनने नहीं आएगा। तो इसलिए बुक्स एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज थी जहां पर वो अपने व्यूज लिख सकता था और लोगों तक पहुंचा सकता था। अब फर्दर इनोवेशन की बात करते हैं कि आगे और कैसे इनोवेशन हुआ इसके अंदर। लेट एट, अब देखो अभी हमने देख लिया कि प्रिंट में क्या क्या, प्रिंट का क्या क्या इंपैक्ट रहा। अब हम प्रिंट के अंदर क्या क्या नई टेक्नोलॉजी है वो देखते हैं। Press came to made out of metal, ठीक है, अब मेटल से प्रेस बनने लगी। मिड नाइनटीन सेंचुरी में Richard M home Howe of New York had perfected the power driven cylindrical press. इन्होंने क्या किया कि इन्होंने, अब देखो धीरे धीरे टेक्नोलॉजी ऑब्वियसली बढ़ने लगी। जैसे फोन आया तो सबसे पहले जब आई, सबसे पहले जब आईफोन एप्पल ने रिलीज किया था, तुम खुद सोचो कि पहले आईफोन में और आज के आईफोन में कितना डिफरेंस है, जमीन आसमान का डिफरेंस है। क्यों? क्योंकि पहले आईफोन ने एक नींव तो बना दी कि भाई ऐसा होना चाहिए, पर धीरे धीरे करके इसमें टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट तो आता है हर साल, है ना, तो वैसे ही इसमें भी टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट आए। रिचर्ड एम हो, नाम याद रखो, कौन वो व्यक्ति था जिसने पावर ड्रिवन सिलेंड्रिकल प्रेस को और अच्छा किया, इनोवेट किया, वो था रिचर्ड एम हो। क्या इफेक्ट हुआ इसका? इसका इफेक्ट ये हुआ कि हम 8000 शीट प्रिंट कर सकते थे हर एक घंटे में। तुम सोचो भाई, जब चाइना से प्रिंटिंग प्रेस पहली बार निकला तब हफ्ते लग जाते थे एक कॉपी बनाने में, अब एक घंटे में 8000 शीट्स प्रिंट हो सकती हैं। तुम सोचो कितना ज्यादा रेवोल्यूशन आ गया, ठीक है। चलो लेट नाइनटीन सेंचुरी, मतलब ये कुछ नाइनटीन, एटीन फिफ्टी के बाद वाले समय में क्या क्या हुआ, ऑफसेट प्रेस आने लग गया जिसमें छह कलर प्रिंट हो सकते थे एक बार में। अब कलर प्रिंटिंग भी आ गई भाई, पहले ऐसा तो था नहीं कि बिल्कुल कलर रंग बिरंग, अब तो भाई कलर प्रिंटर है, जो तुमको प्रिंट करना हो कर लो, ठीक है। तुमको शाहरुख खान प्रिंट करना, शाहरुख खान ऐसा कैसा सामने आ जाएगा। तुमको प्रणय भैया का प्रिंट निकालनी हो, ठीक है, अगर तुमको ज्यादा ही, तुमको ज्यादा ही पसंद हूं मैं, तो तुमने प्रिंट निकाली तो प्रणय भैया ऐसा कैसे आ गया, ठीक है। चलो ट्वेंटी सेंचुरी में electrically operated presses accelerated printing operation. तो क्या हुआ, अब ट्वेंटी सेंचुरी मतलब नाइनटीन हंड्रेड से लेकर टू थाउजेंड तक इलेक्ट्रिक प्रेसेस का टाइम आ गया, मतलब अब इलेक्ट्रिकली चीजें चालू होने लग गई, अब मैकेनिकल काम भी हट गया, अब इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड प्रेस आने लग गई। फर्दर इनोवेशन, अब इनोवेशंस की बात करें, अब टेक्नोलॉजिकल, देखो अब मैंने, मैं तुमको पहले बता दूं कि कई बार क्या होता है कि हम चैप्टर समझ में से बाहर होता है पर हम कंफ्यूज होते हैं कि किन सेक्शन में डिवाइड है। सबसे पहले जो सेक्शन था वो था चाइना का, फिर था जापान का, फिर था यूरोप का। अभी हमने देखा कि इन तीनों जगह पर प्रिंट ने क्या क्या चेंजेस किए। अब हम देख रहे हैं कि प्रिंट के अंदर क्या क्या चेंजेस आए, मतलब प्रिंट कैसे टेक्नोलॉजिकल एडवांस हुआ। अभी तक हमने क्या, क्या देखा, इतना देख लिया कि भाई प्रिंट के कारण क्या क्या चीजें चेंज हुई। अब हमें देखते हैं कि भाई प्रिंट की टेक्नोलॉजी कैसे कैसे बढ़ी, है ना भाई, जैसे जैसे लोगों के अंदर बढ़ने की, पढ़ने की इच्छा डेवलप हो रही है वैसे वैसे और फेमस होती आएगी, ठीक है। तो देखो methods of reading paper improve होने लग गए, ऑटोमेटिक पेपर रील्स आने लगे जो कि ऑटोमेटिकली पेपर जो है वो चढ़ता जाएगा और आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है, हमको हाथ से नहीं डालना पड़ेगा। नाइनटीन ट्वेंटीज में इंग्लैंड के अंदर uh, कई सारे वर्कर्स ने cheap series called shilling series sell करना चालू कर दी। अब तुम खुद सोचो, है ना, खुद सोचो कि नाइनटीन ट्वेंटीज का टाइम मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का टाइम है। अब जब वर्ल्ड वॉर चल रहा है तब लोगों की भाई इकोनॉमिक हालत तो बिल्कुल नील बट्टा सन्नाटा है, लोगों के घर में पैसा तो है नहीं, फूटी कौड़ी नहीं खर्चा करने के लिए। तो इस टाइम पे जो प्रिंट करने वाले लोग थे उनकी भाई फट गई थोड़ी सी। उन्होंने सोचा कि यार अपना तो धंधा ही है, अब अगर मान लो कि लोगों ने पढ़ना ही बंद कर दिया, लोगों के पास पैसे ही नहीं पढ़ने के लिए, तो हमारा धंधा कैसे चलेगा? तो उन्होंने दिमाग लगा, उन्होंने सोचा कि एक काम करते हैं, बहुत ही सस्ती बेकार क्वालिटी की किताबें प्रिंट करते हैं, क्योंकि जो गरीब आदमी है वो उसको क्वालिटी से कोई फर्क पड़ नहीं रहा। उसने तो उन्होंने सोचा कि भाई काम करते घटिया क्वालिटी प्रिंट करते हैं, है ना, ताकि एटलीस्ट सस्ती रहे और लोग खरीद पाए, क्योंकि अल्टीमेटली एंटरटेनमेंट चाहिए, है ना भाई। तुमको किताब चाहिए कि तुमको एंटरटेनमेंट चाहिए, तब तो क्वालिटी थी नहीं भाई। अब तो तुम सिर्फ सोचोगे कि भाई हम प्रणय भाई का वीडियो सिर्फ तब देखेंगे जब तक वो फुल एचडी में होगा, वन फोर्टी फोर पी टू, हम वन फोर्टी फोर में तो देखेंगे नहीं, थ्री सिक्सटी में तो देखेंगे नहीं, है ना, फुल एचडी में देखेंगे। तो अब तुम्हारी क्वालिटी की डिमांड बढ़ गई। तब ऐसा नहीं था ना, तब लोगों को जो किताब थी उनको चुपचाप वही पढ़ना पड़ता था, ठीक है। चलो अब ग्रेट डिप्रेशन भी आ गया नाइनटीन थर्टीज में, तो इसलिए लोगों ने क्या किया कि चीप पेपर बैक एडिशन लाने लगे, चालू कर दिया। पेपर बैक एडिशन देखो, आज भी तुम देखोगे कि अमेजन के ऊपर अगर तुम कोई भी बुक देखते हो, है ना, तो बुक के दो एडिशन होते हैं, एक हार्ड कवर और एक पेपर बैक। पेपर बैक सस्ती होती है। पेपर बैक मतलब कि इसके अंदर जो कवर है वो पेपर का होता है, कागज का होता है, इस टाइप का होता है। जैसे कि ये एक पेपर बैक बुक है, ये क्या है, ये एक पेपर बैक बुक है, क्योंकि इसके अंदर ये पेपर का बना हुआ है, ये ऐसा फोल्ड हो सकता है, ठीक है। पर जो कई सारी किताबें अमेजन के ऊपर आती है जिनके ऊपर हार्ड कवर होता है, जो कि ऐसे मोड़ नहीं सकते तुम, तो वो थोड़ी महंगी आती है। तो अब लोगों ने सोचा कि भाई ये हार्ड कवर छोड़ो, पेपर बैग बनाता है, सस्ती बनाता है। अब आते हैं भैया इंडिया के अंदर, अब घुसते हैं हिंदुस्तान के अंदर। अभी हमने यूरोप की कहानी देख ली है पूरी की पूरी, हमने देख लिया यूरोप में क्या चेंजेस आए, क्या नहीं आए, कैसा हुआ कैसा नहीं हुआ, कौन कौन से लोगों की क्या क्या भावनाएं हैं। अब आते हैं इंडिया के अंदर। अब देखो, before the age of print हम मैन्युस्क्रिप्ट्स यूज करते थे। मैन्युस्क्रिप्ट्स मतलब कि भाई आ, मतलब जो पाम के पत्ते होते हैं ना, पाम लीव्स होती है, उसको सुखा के पेपर बनाया जाता था, ठीक है, उसको सुखा के पेपर बनाया जाता था और उस पेपर के ऊपर लिखना चालू किया जाता था। तो पहले मैन्युस्क्रिप्ट्स ऐसे आती थी, ठीक है। कई बार पेपर जो थे बहुत ही ब्यूटीफुली उसको लिखते थे। देखो हैंड रिटन, पहले हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट्स मतलब क्या है, हैंड रिटन, ठीक है। हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट्स मतलब हाथ से लिखे हुए मैन्युस्क्रिप्ट्स, जिसमें वही वर्नाकुलर लैंग्वेज, वर्नाकुलर लैंग्वेज मतलब कि उस वर्नाकुलर का मतलब समझ लो भाई, आगे बहुत काम आएगा। वर्नाकुलर मतलब लोकल लैंग्वेज, मतलब जो उस जगह पे कौन कौन सी लोकल लैंग्वेजेस यूज होती है। तो संस्कृत, अरबिक, पर्शियन, कई सारी वर्नाकुलर लैंग्वेज मतलब जो लोकल डायलेक्ट्स होते हैं उनके अंदर भी प्रिंट होने लग गए, ठीक है। मैन्युस्क्रिप्ट जो थी उनको कॉपी करना बड़ा डिफिकल्ट होता था, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि हाथ से लिखना पड़ता था और ये पाम लीव्स को सुखा के बनाई जाती थी। कई बार पेपर बड़ा ब्यूटीफुल भी होता था और this was either press between wooden covers और sewn together to ensure preservation. देखो अब भाई एक एक मान लो कि ये है, है ना, मान लो कि ये एक वो है तुम्हारा पाम लीव्स है, पाम लीव्स को मैंने सुखा के पेपर बना लिया। अब मैंने इसके ऊपर कुछ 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 लिख दिया। अब जब मैंने इसके ऊपर कुछ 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 लिखा तो ये पेपर ऐसा कैसा तो कहीं भी फेंका जाएगा, कोई भी इसको पढ़ने नहीं आएगा। तो इसलिए हमने क्या किया कि ऐसे जो पेपर्स हमने बहुत सारे बनाए, ऐसे बहुत सारे पेपर्स बनाए, तो हमने क्या किया, ऐसे मान लो बहुत सारे पेपर्स हैं, है ना, हमने क्या किया कि भाई एक पेपर तो घूमने के लिए आसान होगा, तो हमने ऐसे करके पेपर्स को स्टिच करना चालू कर दिया, मतलब धागे से स्टिच करना चालू कर दिया। तो मैंने धागे से इन सारे पेपर्स को जोड़ दिया, है ना। अब जब मैंने धागे से इन सारे पेपर्स को जोड़ा तो ऑब्वियसली बात है कि इस, इसका घूमना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। अब ये इजीली तो घूम नहीं पाएगा क्योंकि एक बड़ी वो बन गई है। या फिर जो थोड़ी महंगी चीज होती है तो उसमें क्या होता था कि हमने इनको धागे से बांध दिया और धागे से बांधने के बाद वुडन कवर से ब्लॉक कर दिया, मतलब ऐसे ऊपर और नीचे वुडन कवर लगा के इसको ब्लॉक कर दिया। तो इससे क्या होगा कि अगेन घूमना डिफिकल्ट हो जाएगा, तो प्रिजर्व अच्छे से कर पाएंगे, है ना भाई। लॉजिकल सी बात है ना, तो समझ में आ रहा है, तो साइंटिफिक है, इसमें क्या दिमाग लगाना है। चलो अब प्रॉब्लम्स क्या थी, बड़ी एक्सपेंसिव और फ्रेजाइल थी, है ना भाई। इतना करने के बाद भी है तो फ्रेजाइल ही, है ना। ये ऐसे घूमी तो घर के घर में ही फट जाएगी, किसी का मतलब कोई भरोसा नहीं है, बहुत और बहुत एक्सपेंसिव भी थी।
और स्क्रिप्ट जो थी वो अलग अलग स्टाइल में लिखी जाती थी। अब मेरी हैंडराइटिंग है, अब मेरी हैंडराइटिंग तो भाई माशाअल्लाह बहुत ही घटिया है, मैं ऐसे ऐसे कुछ भी लिख दूं, अब तुम बोल दो कि ये लो पढ़ के बताओ, तो तुम तो बोलोगे कि भाई ये क्या लिखा है, ये क्या बकवास लिखी है, तो हर किसी को समझ में नहीं आता था क्योंकि हैंड रिटन था। अब जैसे प्रिंटेड मटेरियल तो सब समझ सकते हैं क्योंकि वो आ, मतलब जनरलाइज होता है। अब हैंड राइटिंग तो भाई किसी की कैसी भी हो सकती थी। अब देखो भाई, बंगाल एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ना, बंगाल प्री कॉलोनियल बंगाल मतलब कि अंग्रेजों के आने के पहले वाला बंगाल। कॉलोनियल मतलब रूल मतलब वही जो अंग्रेजों ने किया। तो जब बंगाल में अंग्रेजों का रूल नहीं आया उसके पहले से यहां पर बहुत ज्यादा नेटवर्क था विलेजेस का। भाई बंगाल जो बंगाल वाला जो साइड था ना, जो बंगाल और जो प्रेजेंट बांग्लादेश है वो बहुत डेवलप्ड है शुरू से, है ना। मतलब वहां पर ना लोगों को पहले से एजुकेशन की इंपॉर्टेंस पता थी, तो वहां पर पहले से कई सारे प्राइमरी स्कूल थे। तो यहां पर स्टूडेंट्स को सिर्फ लिखना आता था क्योंकि किताबें तो होती नहीं थी। तो बच्चे क्या करते थे, बच्चे जब पढ़ते थे ना, तो बच्चे जब पढ़ते पढ़ते मतलब टीचर बता रही और टीचर वो नोट्स लेते आते थे इन्हीं मैन्यूस्क्रिप्ट्स पे, इन्हीं ये जो कागज बता रहा हूं ना पाम के, इन पे मैन्यूस्क्रिप्ट पे लिखते आते थे, लिखते आते थे और फिर वहां से अपनी पढ़ाई करते थे, ठीक है। तो पहले ऐसी बुक्स नहीं होती थी। पहले क्या होता था कि टीचर आ गया, टीचर को जो याद है टीचर ने पढ़ा दिया, थोड़ा बहुत पढ़ा दिया, वो चौक और पेन से लिख दिया बोर्ड पे, बच्चों ने उसको उतार लिया, ठीक है, वैसा होता था। अब मिड सिक्सटीन सेंचुरी में, मिड सिक्सटीन सेंचुरी मतलब कि फिफ्टीन फिफ्टी के, फिफ्टीन फिफ्टी के आसपास, देखो तुमको ना कहीं भी ईयर पूरा याद नहीं रहना तो भी कोई दिक्कत नहीं, बस तुमको वो याद रखना है कि ईयर मतलब सेंचुरी कौन सी होगी। सिक्सटीन सेंचुरी में फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस आई इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर आई। अब देखो ऑब्वियस बात है, पहले कोई ऐसा तो था नहीं इंटरनेट कि भाई किसी ने बता दिया और एक इंटरनेट पे हमने ट्यूटोरियल देख लिया और खुद ने बना ली। पहले लोग आते थे खुद टेक्नोलॉजी लेके। तो सबसे पहले मैंने तुमको बताया कि भाई सबसे पहले आ, लोगों ने जो प्रिंट है उसको कैसे फैलाया, थ्रू रिलीजियस प्रोपगेशन, मतलब वो अपने रिलीजन को आगे बढ़ाना चाहता था। तो सिमिलरली इंडिया के अंदर भी सबसे पहले गोवा के अंदर पुर्तगीज मिशनरीज आए, जो अपने मतलब पुर्तगाल जो पुर्तगीज रिलीजन था, जो उनका रिलीजन था उसको उसमें लोगों को कन्वर्ट करना चाहते थे, उसके बारे में भावनाएं फैलाना चाहते थे। तो गोवा के अंदर सबसे पहले, अब ऑब्वियसली बात है तुम बोलोगे गोवा के अंदर क्यों है, दिल्ली में क्यों नहीं आए? अरे तो भाई मेरी बात सुनो, गोवा जो है वो यहाँ पे है ना, पानी समुद्र में है, ठीक है, हमारे इंडिया का मैप है अगर, तो गोवा जो समुद्र में, अब वो कोई एरोप्लेन तो था नहीं उस टाइम पे, ना ही पहाड़ चढ़ के आते वो, है ना, वो आए शिप से, शिप से आए, तो जो भी शिप से जो सबसे पहले उनको पोर्ट मिला वो गोवा मिला होगा, तो गोवा में आके बस गए वो, ठीक है। कैथोलिक प्रीस्ट ने अपनी फर्स्ट तमिल बुक प्रिंट की 1579। कैथोलिक प्रीस्ट मतलब कि भाई ये जो रिलीजन है इसके अंदर भी दो तीन टाइप्स के जो चीजें होती है, जैसे हमारे रिलीजन में दो तीन टाइप्स होते हैं, वैसे यहाँ पर भी होते हैं। तो एक होता है कैथोलिक होता है एक, और आगे तुम देखते होगे और कौन कौन सा होता है। तो कैथोलिक प्रीस्ट ने अपनी किताबें प्रिंट की तमिल बुक के फॉर्म में 1579। अब तमिल में क्यों बुक, तमिल में क्यों प्रिंट की? क्योंकि भाई ऑब्वियसली बात तो साउथ इंडिया में आए होंगे, है ना, तो साउथ इंडिया में जो भी लैंग्वेज चल रही होगी वो उसी में प्रिंट करेंगे। अब साउथ इंडिया में वो पंजाब में थोड़ी प्रिंट करेंगे, ठीक है, वो उसी लैंग्वेज में प्रिंट करेंगे जो यहाँ पर चल रही है। और साउथ इंडिया में क्या है कि भाई पानी से कनेक्टेड तो साउथ इंडिया ही था, ऊपर वाला तो पानी से कनेक्टेड था नहीं, ठीक है। चलो 1713 फर्स्ट मलयालम मलयालम बुक, देखो ये तुमको याद रखने सिक्सटीन सेंचुरी ऐसे कर करके। 1710 में डच प्रोटेस्टेंट मिशनरीज। अब देखो एक होता है कैथोलिक और एक होता है प्रोटेस्टेंट। कैथोलिक मतलब जो थोड़े ऑर्थोडॉक्स होते हैं और प्रोटेस्टेंट मतलब जो थोड़े नए विचार वाले होते हैं। इन्होंने अपनी 32 तमिल टेक्स्ट प्रिंट करना चालू कर दी। इंग्लिश प्रेस जो है वो बढ़ने लगी इंडिया के अंदर, ठीक है। और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, अब आते हैं अंग्रेजों के ऊपर। देखो पहले जो अंग्रेजों का राज था ना वो सिर्फ एक कंपनी थी, तो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, प्रेसेस जो है अपनी प्रेस इंपोर्ट करना चालू कर दी इन द लेट सेवनटीन सेंचुरी, ठीक है। धीरे धीरे करके सब लोग अपना अपना जो है वो काड़ी करते आ रहे हैं, ठीक है। अब एक वीकली मैगजीन आई बंगाल गजट नाम से, आ, कौन बनाता था इसको, जेम ऑगस्टस हिकी, ठीक है। ये जो थी, है ना, अब तुम ध्यान से सुनो, अब हम एक एक अलग अलग प्रकार की किताबों के ऊपर इन्फ्लुएंस क्या क्या था लोगों का वो देखते चलता है, ठीक है। चलो अब बिल्कुल कहानी की तरह सुनेंगे। देखो मेरी बात सुनो, सबसे पहले इतना समझ में आ गया कि प्रिंट जब इंडिया के अंदर आया तो अलग अलग मिशनरीज जो थे, जो रिलीजन, अपने रिलीजन के आइडियाज फैलाना चाहते थे, उन्होंने भी काम किया, और धीरे धीरे जो इंग्लिश थे, मतलब जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उसने भी फैलाना चालू कर दिया, ठीक है। अब ऑब्वियसली बात है, तुम खुद सोचो, कई सारी चीजें इस किताब के अंदर नहीं होगी, पर तुम खुद गेस कर सकते हो ना कि अगर इंग्लिश मैन जो है या इंग्लिश गवर्नमेंट जो है, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है, वो अगर कुछ किताबें छाप रही है इंडिया के अंदर तो क्यों छापेगी, खुद सोचो। इसीलिए छापेगी कि इंडियंस को लगे कि भाई ब्रिटिश हमेशा ऊपर और हम जो है वो नीचे। धीरे धीरे करके उनको भी वो धारणा बैठाने दिमाग के अंदर, तो उनको लगे कि भाई हमें काम करते हैं किताबों के थ्रू फैलाते हैं, ठीक है। तो उन्होंने फिर वैसी किताबें चालू कर दी। देखो क्या हुआ कि जब प्रिंटिंग आई तो ऑब्वियसली उसके उसके एडवांटेजेस भी थे। एडवांटेजेस क्या थे कि लोगों को, लोगों ने जो थे राजा महाराजा को क्वेश्चन करना चालू कर दिया कि आप गलत कर रहे हो। पर राजा महाराजा भी कम थोड़ी होंगे ना, राजा महाराजा ने सोचा होगा कि काम करते हैं अपन भी किताबें प्रिंट करते हैं, पहले तो इनकी किताबों को दबा दो और अपन किताबें प्रिंट करते हैं कि कैसे राजा इंपॉर्टेंट होता है। तो लोगों के अंदर फिर भावना जाएगी नहीं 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 राजा तो भगवान के बराबर है, ठीक है। तो ऐसा करके डालम डोल डालम डोल हमेशा चलता रहा। तो जेम्स ऑगस्टस हिकी जो एक ऐसा आदमी था जो कि थोड़ा अच्छा आदमी था, है ना, मतलब उसको ये चीजें पसंद नहीं आ रही थी कि अंग्रेज जो है बिल्कुल इंडिया के ऊपर राज करना चाह रहे हैं। तो इसलिए उसने क्या किया, उसने काफी सारे जो कंपनी के सीनियर थे उनके गॉसिप्स लिखना चालू कर दिए, है ना। मतलब ये बढ़िया आदमी था, इसने सोचा कि ये क्या करता था, ये बिल्कुल बैठता था सुनता था सबके बाद, है ना, और जो भी गॉसिप होती थी, आ, मतलब मान लो कि कोई अमीर, कोई बड़ी लेवल पे मान लो इंग्लिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसके अंदर जो कोई बड़ी लेवल पे कोई कोई बड़ा आदमी है, उसकी और उसकी वाइफ के बीच के जो गॉसिप्स होते थे वो इसने छापना चालू कर दिए। मतलब बड़ा बड़ा मसालेदार आदमी था ये, तब से बिल्कुल इसके अंदर था कि भाई हम तो बिल्कुल चुल करने वाला कंटेंट बनाएंगे। अब गुस्सा आ गया <laughs> भाई, जो गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग्स, इसको गुस्सा आ गया क्योंकि इसके बारे में भी कुछ ना कुछ लिख दिया होगा। भाई गवर्नर जनरल है वो, तुम उसके बारे में कुछ भी चाहे तो छाप दिया तुमने तो, है ना। तो इसलिए उसने हिकी को प्रोसिक्यूट कर दिया, और अब प्रोसिक्यूट करने के बाद इसकी किताबों को दबा दिया। और अब इसके दिमाग में आया कि भाई अपन क्या करते हैं, जैसे ये है, ये जो था हिकी, देखो नाम याद रखना, हाँ नाम याद रखना, हिकी जो था इसने जैसे हमारे बारे में उल्टी सीधी चीजें प्रिंट की है और लोगों के अंदर पता चली है, वैसे हम अपने बारे में अच्छी चीजें भी तो प्रिंट कर सकते हैं। तो इसने अपने बारे में अच्छी चीजें प्रिंट करना चालू कर दी, जहां पर इसने सैंक्शन की न्यूज़पेपर जो कि which could counter the flow of information that damage the image of colonial government. तो बेसिकली अब क्योंकि ये जो हिकी था इसने उनकी इमेज पर धज्जियां उड़ा दी थी, इन्होंने तो बिल्कुल बिल्कुल कलंक थोप दिया था सारे अंग्रेज के ऊपर। तो अंग्रेजों ने सोचा कि भाई ये तो गलत कर दिया इसने, अब इमेज ठीक करनी है तो भाई काम करता मैं ऐसे बुक्स प्रिंट करता हूं जो कि हमारी इमेज अच्छी बनाए, मतलब हमको अच्छा साबित करे लोगों के सामने। तो भाई ये डालम डोल लड़ाई झगड़ा चलता ही रहा, ठीक है। एटीन सेंचुरी के एंड तक कई सारे न्यूज़पेपर्स और जर्नल्स आने लग गए, ठीक है। तो बेसिकली स्टार्ट कहां से हुआ, स्टार्ट ये गॉसिप से स्टार्ट हुआ। अब धीरे धीरे करके कॉलोनियल गवर्नमेंट ने, यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कुछ ना कुछ अपनी बुक्स प्रिंट कर दी, उसके अगेंस्ट में फिर किसी और ने बुक प्रिंट कर दी, फिर उसके अगेंस्ट में किसी और ने प्रिंट कर दी। मतलब ये जो लड़ाई थी इसके कारण क्या हुआ, अल्टीमेटली बुक्स की डिमांड बढ़ने लग गई। तो वही प्रिंट प्रिंटिंग वाले जो थे वो बड़े मालामाल हो रहे थे, उनको लगा कि भाई तुम लोग लड़ो आराम से, कोई दिक्कत नहीं, मेरा तो धंधा बढ़ते आ रहा है, क्योंकि भाई लोग प्रिंट पे प्रिंट किए जा रहे हैं, लोगों की किताबों की किताबें बनाते आ रहे हैं, ठीक है। चलो अब religious reform and public debates, अब देखते हैं भाई कैसे रिलीजियस रिफॉर्म्स आए, ठीक है, और पब्लिक डिबेट्स मतलब क्या हुआ। देखो ऑब्वियसली बात है कि रिलीजन हम फॉलो करते आ रहे हैं सदियों सदियों से, अब कोई माध्यम था नहीं लोगों के पास में क्वेश्चन करने का। अब प्रिंट के कारण लोगों के कारण लोगों के दिमाग में आ गया कि भाई हम क्वेश्चन कर सकते हैं, मतलब हम सवाल कर सकते हैं कि ये सही नहीं है या गलत नहीं है, कौन सी चीज सही है कौन सी चीज गलत है। तो इसीलिए कई सारे लोगों ने रिलीजियस रिफॉर्म करना चालू कर दिया। जैसे नाइनटीन सेंचुरी तक कई सारे लोगों ने जो अलग अलग रिलीजन है उनके बिलीफ पे सवाल उठाना चालू कर दिया कि क्या हम जो जिस रिलीजन में जिस धर्म में मान रहे हैं उसकी ये बात सही भी है या नहीं, ठीक है। कई सारे लोगों ने क्रिटिसाइज की और कई सारे लोगों ने उनको काउंटर किया। मतलब मान लो कि मैंने क्रिटिसाइज किया कि भाई इस धर्म की ये चीज अच्छी नहीं है, तो उस धर्म के फॉलोअर ने क्रिटिसाइज करके बोला होगा कि नहीं ये अच्छी है और तू गधा है, तो ऐसे डिबेट चलने लगे, ठीक है। अब नए आइडियाज जो धीरे धीरे करके बढ़ने लग गए, ठीक है। पर क्या हुआ कि एक टाइम आ गया जिसमें इंटेंस कंट्रोवर्सी होने लगी। देखो आजकल तुमको पता है ना कि भाई इंस्टाग्राम यूट्यूब के ऊपर बड़ी कंट्रोवर्सी होती है, किसी ने किसी को गाली दे दी तो किसी ने किसी को गाली दे दी तो बड़ी इंटेंस कंट्रोवर्सी हो गई। तब यूट्यूब तो था नहीं, तब इंस्टाग्राम तो था नहीं, तो तब क्या थी, किताबों के थ्रू कंट्रोवर्सी होती थी, है ना। जैसे वो तुमने देखा होगा ना, बड़ा तुमको तो पता होगा रफ्तार और एमिवे की कंट्रोवर्सी है ना, बड़े बीफ गेम खेलते बैठ गए। तो क्या होता है उसमें कि वो उन्होंने गाने के फॉर्म में किया, पर यहां पर लोग क्या करते हैं, यहां पर किताबों के फॉर्म में करते थे कि पहले किताब लिखी, फिर दूसरे ने उसके अगेंस्ट लिखी, फिर तीसरे ने, फिर दूसरे ने वापस इसके अगेंस्ट लिखी, तो ऐसे करके कंट्रोवर्सी बढ़ने लगी, ठीक है। रिलीजियस रिफॉर्मर जिन्होंने अलग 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 ऑर्थोडॉक्सी को देखो, कई सारे रिफॉर्मर्स थे। रिफॉर्मर्स वो लोग होते हैं जो कि रिलीजन को अच्छा करना चाहते हैं, मतलब मॉडर्नाइज करना चाहते हैं कि जो पुरानी प्रैक्टिसेस गलत है उनको बंद करके नई प्रैक्टिस है। जैसे कि कौन कौन सी किसके खिलाफ लड़े हुए हैं, विडो इमोलेशन। विडो इमोलेशन मतलब होता है सती, सती प्रथा, ठीक है। ये क्या होता है, इसका सिंपल वर्ड है सती। सती मतलब पता है तुमको, मेरे को स्पेलिंग नहीं पता सती में कौन सी आती है, आती है, आती है, बट सती मतलब पता है, सती का मतलब एक ऐसी प्रैक्टिस थी जिसमें ऐसा माना जाता था कि भाई अगर तुम धर्म को फॉलो करने वाले हो तो अगर किसी पति की, मान लो कि अगर कोई भी आदमी की डेथ हो गई, तो उस आदमी की डेथ में, उस आदमी की डेथ के बाद में उसकी जो वाइफ है उसको भी जीने का कोई अधिकार नहीं है, तो वो उस औरत को जिंदा जला देते थे उसके अर्थी पे। तुमने अगर मंगल पांडे मूवी देखी तो उसमें एक सीन भी आता है, मतलब बेसिकली क्या होता है कि जब भी अंतिम संस्कार होता है किसी भी आदमी का, जब भी किसी आदमी का अंतिम संस्कार होता है, तो इस अंतिम संस्कार की जो आग है, इसी आग के अंदर उसकी पत्नी को भी जिंदा जला दिया जाता था। और तब ना नारे लगते थे सती माता की जय, मतलब उसको माता ट्रीट किया जाता था, उसको भगवान की तरह ट्रीट किया जाता था, और फिर उसको पूरा तैयार करते थे, पूरे दुल्हन के जोड़े में तैयार करके उसको जला देते थे जिंदा। अब तुम सोचो कि ये तो रिलीजियस प्रैक्टिस है ना, लोग सोचते हैं कि भाई ये करना सही है। अब जब तक print culture नहीं आया तब तक लोगों ने इस पे क्वेश्चन ही नहीं किया, तब तक तब तक लोग जो थे बिल्कुल जैसे बिल्कुल चलता रहा, हाँ भाई बिल्कुल हाँ, सिर झुका के करते रहते थे। और ज्यादा ऑब्वियसली बात है ना, कोई भी औरत क्यों चाहेगी कि उसको जिंदा जला दिया जाए जस्ट because उसका पति मर गया है। मान लो कि किसी औरत की शादी अभी भी हुई एक साल पहले और उसका पति मर गया, तो भाई वो तो ढंग से उसके प्यार, उससे प्यार भी नहीं कर पाती और फिर भी तुमने उसके कारण उसको जला दिया, उसकी तो जिंदगी खत्म हो गई ना। तो ये कितनी गंदी प्रैक्टिस है, पर लोगों ने इसके खिलाफ सवाल नहीं उठाया। पर अब धीरे धीरे करके जो रिफॉर्मर्स थे इन्होंने किताबों के अंदर सवाल उठाना चालू कर दिया। मोनोथिज्म, मोनोथिज्म का मतलब ये होता है कि कई लोगों को ऐसा लगता है कि बस एक ही भगवान है जो हमारा है और बाकी सारे भगवान है ही नहीं, सिर्फ हमारे रिलीजन का भगवान जो है वो सबसे ऊपर और बाकी सारे रिलीजन के भगवान कोई है ही नहीं, ठीक है। फिर ब्राह्मणिकल प्रीस्टहुड, इसका मतलब यह है कि पहले लोगों को लगता था कि जो प्रीस्ट है ना, जो पंडित बनेंगे वो सिर्फ ब्राह्मण है, जो अपर कास्ट के होंगे वो बनेंगे। पर फिर लोगों ने सवाल उठाया कि भाई ऐसा क्यों, जस्ट because कि वो एक बड़ी कास्ट में पैदा हुआ है वो पंडित क्यों बन सकता है और मैं क्यों नहीं बन सकता, मैं क्यों प्रीस्ट नहीं बन सकता। राम मोहन राय ने एक बुक निकाली संबद कौमुदी, ठीक है। संबद कौमुदी जो बुक है इसके अंदर इन्होंने अलग अलग जो ऑर्थोडॉक्सी थी उनके ऊपर बात की, ठीक है। जैसे सती प्रैक्टिस के ऊपर बात की इन्होंने कि भाई राम मोहन राय ने बोला कि भाई ये गलत चीज है, तो उसके अगेंस्ट में एक समर समाचार चंद्रिका भी पब्लिश कर दी। किसने? जो रिलीजन के फॉलोअर्स थे उन्होंने बोला कि भाई राजा राम मोहन राय फालतू चीजें बात कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे करके कंट्रोवर्सी चली। इन्होंने बोला कि भाई सती बंद कर दो, इन्होंने बोला कि नहीं सती एक अच्छी चीज है, इसको चलते रहना चाहिए। तो ऐसे करके कंट्रोवर्सी होती रही। टू पर्शियन न्यूज़पेपर्स भी आ गए, जाम जहां नामा और शमसुल अकबर। से, सेम टाइम पे गुजराती न्यूज़पेपर आ गया बॉम्बे समाचार। अब तुम बोलोगे कि भैया बॉम्बे समाचार बॉम्बे में आना चाहिए था, पर नहीं है, गुजराती न्यूज़पेपर था, गुजरात लैंग्वेज में आता था। नॉर्थ इंडिया के अंदर उलामा, उलामा कौन है? उलामा स्कॉलर्स है, ठीक है, ulama are the scholars of religion. इन्होंने क्या किया, इनको भाई काफी एंग्जाइटी होने लग गई, ठीक है। क्यों एंग्जाइटी होने लगी? क्योंकि इनको भाई देखो मेरी बात सुनो, अब मैं अलग अलग लोगों की भावनाएं बता रहा हूं, ठीक है। तो ये सारी भावनाएं तुम दिमाग में बैठाओ और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तुमको स्लाइड लिखना, तुमको किसी के ऊपर भी सवाल पूछा जा सकता है, पर तुमको समझाने के लिए बता दूं तो बेसिकली उलामा हो गए स्कॉलर। अब जब अंग्रेज सरकार आई तब सबको लगा कि यार ये हमारे रिलीजन की तो बारह बजा देंगे, मतलब सब लोगों को अपने रिलीजन में कन्वर्ट कर लेंगे तो हमारे रिलीजन का क्या होगा। तो इसमें जो उलामा थे वो डरने लग गए, उनको लगा कि भाई हमको अपने रिलीजन की जो बातें उनको आगे फैलानी पड़ेगी, ठीक है। और वो फैलाने के लिए किसका काम करेंगे? print culture का, ठीक है। तो उन्होंने अलग अलग जो उनका डर था उसको डर को मतलब उस डर के कारण उन्होंने बुक्स जो है वो छापना चालू कर दी, अलग अलग नॉवेल छापना चालू कर दी कि लोगों के अंदर आए कि भाई नहीं हमको कन्वर्ट नहीं होना, हमको अपने रिलीजन को फॉलो करना है, ठीक है। इन्होंने क्या किया, सस्ते सस्ते भाई चीप लिथोग्राफिक, ताकि गरीब से गरीब आदमी भी पढ़ पाए इसको, ठीक है। और होली स्क्रिप्चर जैसे कि मान लो कुरान शरीफ, तो कुरान शरीफ का इन्होंने बहुत ही सिंपल ट्रांसलेशन किया ताकि लोगों को समझ में आए कि कुरान शरीफ है क्या एक्चुअली, वरना सिर्फ उनको तो कोई भी कन्वर्ट करके चला जाएगा, तो उनको पता होना चाहिए कि भाई हमारी जो धार्मिक किताब है वो क्या कहना चाह रही है। तो इसलिए उन्होंने उसकी जो कॉपी थी वो बहुत सस्ते में प्रिंट करके सभी लोगों तक फैलाना चालू कर दी। देवबंद सेमिनरी, देवबंद सेमिनरी क्या है? ये एक ये एक डेडिकेटेड एक ऐसी काउंसिल बनाई गई जिसने फतवे जारी किए। फतवा मतलब अगर तुमको नहीं पता हो तो फतवा एक रूल होता है, ठीक है। फतवा मतलब एक कानून की आपको इसको फॉलो करना ही पड़ेगा। तो फतवा एक कानून था जिसके अंदर लोगों को बताया गया था कि आपको कैसे अपने रिलीजन को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। अब सारे रिलीजन में चीज आने लगी, वर्नाक्युलर लैंग्वेज में कई सारी किताबें आने लगी, जैसे कि रामचरितमानस तुलसीदास। अब सिक्सटीन सेंचुरी में रामचरितमानस लिखी गई थी तुलसीदास द्वारा। अब तुलसीदास की जो किताब है वो कलकत्ता में प्रिंट होने लगी। देखो तुम कोलकाता शुरू से आगे रहा है, ठीक है। मिड नाइनटीन सेंचुरी तक काफी सस्ती लिथोग्राफिक प्रेस आने लगी, है ना। तो इससे क्या हुआ कि अब जैसे जो रामचरितमानस है, अब उसको अगर कोई गरीब इंसान ही पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है। एटीन एटीज तक Naval Kishore press at Lucknow and Shri Venkateshwar press in Bhopal publish numerous religious text in vernaculars, ठीक है। तो ये दो प्रेस जो थी बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नाम है देखो, नवल किशोर प्रेस लखनऊ में और श्री वेंकटेश्वर प्रेस। इन प्रेस का क्या काम का, इन प्रेस का काम था कि ये सिर्फ रिलीजियस बुक्स को प्रिंट करेंगे वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस में, ठीक है। वर्नाक्युलर मतलब कि सिंपल भाषा में, वहां की लोकल भाषाओं में। तो ये दो प्रेसेस ने अपना काम किया, ठीक है। इन्होंने बोला कि भाई हम ऐसे प्रिंट करेंगे और बढ़िया बेचेंगे और बढ़िया पैसा कमाएंगे। अब देखते हैं न्यू फॉर्म्स ऑफ पब्लिकेशन, ठीक है।
अब जैसे जैसे ज्यादातर लोग पढ़ने लग गए वैसे ही ज्यादातर लोग लिखने भी लग गए। तो जब लोग लिखने लग गए तो उन्होंने अपने एक्सपीरियंसेस और अपनी लाइफ के बारे में लिखना चालू कर दिया। यूरोप के अंदर एक लिटरेरी फर्म जो थी उसने आ, उसने मतलब इंडिया के अंदर इतनी डिमांड बढ़ने लग गई कि यूरोप के अंदर एक फर्म ने इंडिया के लिए नॉवेल्स छापना चालू कर दिया। तुम सोचो इंडिया यहां, यूरोप वहां, इंडिया की डिमांड इतनी बढ़ गई, इतने ज्यादा लोग यहां पर इंडिया में किताबों के दीवाने हो गए कि यूरोप के अंदर भी लोग प्रिंट करने लग गए इंडिया के बारे में, ठीक है। न्यू लिटरेरी फॉर्म जो धीरे धीरे करके आगे बढ़ने लगे, ठीक है। अलग अलग जैसे कि अब नए लिटरेरी फॉर्म जैसे भाई जैसे अलग अलग फॉर्म ऑफ कंटेंट होता है, जैसे पहले सिर्फ मूवीज होती थी, फिर उसके बाद में भाई यूट्यूब वीडियोस आए, फिर उसके बाद में आई रील्स, फिर उसके बाद में टिकटॉक भी आ गया, ठीक है। और टिकटॉक के अंदर भी फिर फनी वीडियोस आ गए, ये वीडियोस आ गए। तो देखो ये कंटेंट तो एक ही था, वीडियो। अब वीडियो को अलग अलग फॉर्म में हमने बेचना चालू कर दिया। तो सिमिलरली जो रिटर्न फॉर्म ऑफ कंटेंट है उसको भी अलग अलग तरीके से लोगों ने बेचा, जैसे कि शॉर्ट स्टोरीज, एसेज, सोशल और पॉलिटिकल मैटर्स, है ना भाई। पूरी पूरी बड़ी किताब नहीं होगी, पर जैसे क्या होगा, जैसे मान लो रामायण, रामायण का कोई एक्सर्प्ट है वो यहां पर आ गया, महाभारत का मान लो कि महाभारत के अंदर जो या रामायण के अंदर जो वो होता है स्वयंवर वाला सीन होता है, वो स्वयंवर वाला सीन की किताब बन गई और उसको लोगों ने बेच दिया पूरी किताब के बजाय, ताकि वो सस्ती भी रहे और लोगों को इंटरेस्ट भी आए। भाई लोगों को अब मेनली एंटरटेनमेंट भी चाहिए था, है ना भाई। कहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं, बोर हो रहे हैं बैठे बैठे, तो कुछ तो किताब चाहिए बढ़िया से पढ़ने के लिए, ठीक है। New visual culture also, visual culture भी आने लग गया। विजुअल कल्चर क्या कह रहा है हमको, विजुअल कल्चर के अंदर अब धीरे धीरे सिर्फ ये जो छपाई है ना इसकी बात नहीं, अब इस छपाई की बात कर रहे हैं, मतलब अब पेंटिंग्स भी आने लगे, ठीक है। जैसे राजा रवि वर्मा ने कई सारी इमेज बनाना चालू कर दी ताकि जो लोग इलिटरेट है, देखो इमेज तो हर कोई समझ सकता है, मैं अगर किसी इलिटरेट आदमी को बताऊंगा, मान लो कि मेरा एक फोटो दिखाऊंगा तो समझ जाएगा कि हाँ भाई एक लड़के का फोटो है, है ना। भले उसको पढ़ना लिखना नहीं आता, उसको मेरा नाम लिखना नहीं आएगा, पर वो समझ तो जाएगा ना कि हाँ प्रणय का फोटो है, वो उसको समझ में तो आ जाएगा, ठीक है। चलो तो क्या हुआ, पुअर वुड जो कि जो कि वुड ब्लॉक बनाते थे, उन्होंने क्या किया, they set up shop near letter presses and were employed by print shop. तो ये जो पुअर वुड एनग्रेवर्स थे, इन्होंने क्या किया कि जो जितने भी लेटर प्रेसेस थे उनके पास में अपने दुकान बनाना चालू, दुकान छोटी छोटी खोलना चालू कर दी, और फिर अल्टीमेटली जितने भी प्रिंट शॉप थे उन्होंने इसको हायर कर लिया कि भाई अब हम प्रिंटिंग करेंगे, अब हम इमेजेस जो है या फिर विजुअल चीजें जो वो प्रिंट करके बेचेंगे। चीप प्रिंट्स और कैलेंडर्स। अब देखो क्या हुआ कि कैलेंडर्स, चीप प्रिंट्स, है ना, या जो जो इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स होती है, अब जैसे कि भाई लेट्स से कि मोनालिसा की पेंटिंग है कोई, अब मोनालिसा की पेंटिंग हर कोई तो अफोर्ड कर नहीं सकता है, तो उसकी जो चीप कॉपीज है, जो सस्ती कॉपीज है, वो मार्केट में बढ़ना चालू हो गई। तो ऐसे ही बहुत सारी ऐसी इमेजेस हो गई, है ना, जिसको बहुत ही सस्ते में प्रिंट करके, मतलब डुप्लीकेट कर करके लोगों के सिंपल बेचना चालू कर दिया, और कैलेंडर्स प्रिंट होने लगे। तो अब इससे क्या होगा कि जो अमीर आदमी है वो भी अपना घर डेकोरेट कर सकता है। भाई हर कोई मोनालिसा की करोड़ों की पेंटिंग तो अफोर्ड कर नहीं सकता है, है ना, हर कोई किसी बड़े पेंटर की तो अफोर्ड नहीं कर सकता, तो उसकी जो चीप कॉपीज होंगी, जो उसकी सस्ती duplicate second copy third copy होगी, उसको तो लगा के अपने घर को डेकोरेट कर सकता है, उसको तो भाई खुश रहना है ना, वो तो जरा सी डेकोरेशन करके खुश हो जाएगा, अपने बच्चों को खुश कर देगा कि देखो क्या बढ़िया पेंटिंग है, ठीक है। अब अलग अलग ideas, modernity, tradition, religion, politics, इन सारे के ऊपर अलग अलग आइडियाज लोगों के आने लगे, ऑब्वियसली बात आएंगे सी। 1870s तक कैरिकेचर और कार्टून बड़े फेमस हो गए। कैरिकेचर और कार्टून में बड़ा एक डिफरेंस होता है। कार्टून जो होते हैं वो होते हैं नकली, कैरिकेचर्स होते हैं असली। मतलब अगर मैं अभी तुम देखते हो न्यूज़पेपर के अंदर मोदी जी का या फिर अरविंद केजरीवाल जी का, राहुल गांधी जी का, इन सबके अलग अलग कैरिकेचर्स आते हैं कॉमेडी वाले, जिसके अंदर मोदी जी कुछ बोलते हैं, किसी को टॉन्ट मार दिया, किसी को टॉन्ट मार दिया, तो वो क्या होता है, एक असली इंसान को कार्टून के फॉर्म में बनाना, इसको कैरिकेचर बोलते हैं। और कार्टून मतलब कार्टून, डोरेमोन, नोबिता, ये सब एक्चुअल एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं, ये सब कार्टून ही है, ठीक है। तो ये सब कार्टून हो गए।
तो ऐसे धीरे धीरे ये सब पढ़ने लग गए। क्यों? क्योंकि भाई देखो सोशल और पॉलिटिकल, जब अब मान लो कि कोई भी इंसान है तो वो पूरी न्यूज नहीं पढ़ेगा, पर वो कैरिकेचर देख के समझ में उसको आ जाएगा कि भाई मोदी जी ने क्या बोला है, ठीक है, या किसके बारे में क्या बात हो रही है, किसके बारे में क्या बात हो रही है, वो उसको समझ में आ जाएगा। तो ऐसे करके कैरिकेचर्स और कार्टून बड़े फेमस होने लगे। There were imperial caricatures lampooning nationalist as well as nationalist cartoons criticising imperial rule. देखो इसका मतलब क्या है भाई, देखो सिंपल से आता है, पहले ये बताता हूं। कई सारे कैरिकेचर जो थे उन्होंने एजुकेटेड इंडियंस की जो फैसिनेशन थी, है ना, मतलब जो वो नहीं बोलते हम एस्थेटिक जो ज्यादा हो जाते हैं, वैसे ही उस टाइम पे जो बहुत सारे इंडियंस जो एजुकेट हो जाते थे उनको लगता था भाई वेस्टर्न कल्चर बहुत बढ़िया है, हमारा कल्चर घटिया है, ठीक है। तो जो वेस्टर्न कल्चर की बहुत ज्यादा ऐसे बिल्कुल वो करता था ना कि भाई ये यही सबसे बढ़िया कल्चर है, तो कई सारे लोग आए उन्होंने ना उनके खिलाफ में कुछ मीम्स डालना चालू कर दिया। अब मॉडर्न फॉर्म में तो हमको मीम्स पता है, पर तब कैरिकेचर्स बनाना चालू कर दिया फनी वाले, ठीक है, जिसमें वो जो ऐसे इंडियंस है ना जिनको लगता है कि वेस्टर्न कल्चर बढ़िया है, उनका मजाक उड़ाते थे, उनकी धज्जियां उड़ाते थे, ठीक है। चलो, While others express fear of social change, कई सारे लोग डर की भावनाएं भी इसमें एक्सप्रेस, मतलब कैरिकेचर फॉर्म में सब कुछ एक्सप्रेस होता था। मतलब तुमको पता ना कि एक चित्र जो है वो हजार कहानियां बता सकता है, तो सेम चीज एक कैरिकेचर जो है वो कई पूरी पूरी कहानियां एक चित्र में पूरी तुमको दिख जाती है, ठीक है। कई बार क्या होता था, there were imperial caricatures lampooning nationalist as well as nationalist cartooning cartoons criticising imperial. इसका मतलब क्या है, देखो सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, एक हो गया भाई इंपीरियल लोग, ठीक है, एक हो गए नेशनलिस्ट लोग। इंपीरियल लोग मतलब वही अंग्रेज, नेशनलिस्ट मतलब जो इंडिपेंडेंस चाहते हैं। तो ये लोग क्या करते थे, ये इनकी बेइज्जती करते हुए कार्टून बनाते थे, और ये लोग क्या करते थे, इनकी बेइज्जती करते हुए कार्टून बनाते थे, वही है, ठीक है। जैसे कि कई सारे कैरिकेचर्स आते थे जो कि नेशनलिस्ट लोग बनाते थे इनकी बे, इनको बेवकूफ साबित करने के लिए, और कई सारे इंपीरियल लोग बनाते थे नेशनलिस्ट को बेवकूफ साबित करने के लिए, ठीक है। तो ये सब चलता रहता था। अब new forms of publication, women and print. अब विमेन की बात करते हैं कि विमेन का क्या रोल रहा। विमेन्स रीडिंग, तो बेसिकली विमेन की रीडिंग जो थी मिडिल क्लास हस्बैंड घर में बढ़ने लगे। जो लिबरल हस्बैंड थे ना, लिबरल हस्बैंड और जो लिबरल फादर्स थे, जो अपनी बेटियों को, जो अपनी पत्नियों को फ्री छोड़ देते थे। कई तो ऐसा होता बिल्कुल ऑर्थोडॉक्स की नहीं, अपनी पत्नी कहीं बाहर नहीं जाएगी, बस घर का काम करेगी। तो जो लोग थोड़े लिबरल होते थे ना, जो ऐसा होता था कि हाँ नहीं भाई फ्रीली लड़कियों को भी इक्वल अधिकार मिलना चाहिए, तो वो अपनी बेटियों को एजुकेशन के लिए भेज देते थे आगे, ठीक है। अलग अलग जगह पर कई सारे स्कूल्स में आते थे, कई सारी लाइब्रेरीज वगैरह, कई सारे सेटअप टाउन्स में, सिटीज में सब सेटअप लगे। कई सारी जर्नल जो थी began carrying writings by women. तो बेसिकली कई सारी, अब क्या विमेन लिखने भी लग गई, तो कई सारी जर्नल्स ने उनको सपोर्ट किया। जर्नल्स मतलब जैसे मान लो एक मैगजीन है, उसके अंदर मैं किसी विमेन का, किसी औरत का लिखा हुआ वो छाप दूंगा थोड़ा सा पार्ट, तो लोगों को धीरे धीरे करके ये चीज फेमस होने लगी, ठीक है। और इससे ये भी पता चला कि विमेन को एजुकेट क्यों करना चाहिए। They also carried a syllabus and attached suitable reading matter which could be used for home based schooling, ठीक है। तो क्या हुआ कि एक प्रॉपर सिलेबस बना के इन जर्नल्स के अंदर लोगों ने ऐसा कंटेंट छापना चालू किया कि विमेन जो है वो घर के घर में भी पढ़ सके, ठीक है। अब देखो जो कंजर्वेटिव लोग थे उनको लगता था, अब देखो अलग अलग रिलीजन के, जैसे कि मान लो, जैसे कि मान लो मैं किसी पर्टिकुलर रिलीजन की बात करता हूं, तो कुछ लोगों को लगता था कि अगर विमेन पढ़ लिख जाएंगी तो वो विधवा हो जाएंगी, मतलब उनका पति मर जाएगा अगर विमेन पढ़ ले, मतलब इस बात को कोई सेंस है, कोई सेंस है इस बात का नहीं है, पर फिर भी लोग मानते थे, ठीक है। और दूसरे रिलीजन के लोग मानते थे कि जो विमेन वो करप्ट हो जाएंगे, करप्ट हो जाएंगे मतलब कि बिल्कुल भ्रष्ट हो जाएंगे, मतलब उनके जो बिल्कुल कैरेक्टर पे क्वेश्चन उठाना चालू कर दिया। तो अलग अलग लोगों की जो ऑर्थोडॉक्स लोग थे ना, हर रिलीजन के ऑर्थोडॉक्स लोग, वो उनका ये मानना था कि अगर विमेन ने पढ़ना लिखना चालू कर दिया तो भाई वो फिर बहुत गलत हो जाएगा सोसाइटी के लिए। क्यों हो जाएगा गलत? कोई सेंस इस बात का? बिल्कुल कोई सेंस नहीं, पर फिर भी लोगों ने मानना चालू कर दिया। ईस्ट बंगाल में अब देखो, अब इस चीज को टैकल करने के लिए अलग अलग जगह, जैसे अब देखो बंगाल, भाई बंगाल हमेशा से आगे, ठीक है, कलकत्ता, बैंगलोर, बंगाल, ये सब बड़ा। राज सुंदरी देवी, राज सुंदरी देवी एक बहुत ही यंग मैरिड लड़की थी, ठीक है, जो कि बहुत ही ऑर्थोडॉक्स हाउस होल्ड में जिसकी शादी हो गई थी, मतलब यंग मतलब ये सत्रह अठारह बीस साल टाइप्स की होंगी उस टाइम पे, और उस टाइम पे उनकी शादी हो गई और ऑर्थोडॉक्स फैमिली में शादी हो गई। ऑर्थोडॉक्स फैमिली में शादी हो गई तो भाई ना बाहर जाने की अनुमति है ना एजुकेशन की अनुमति है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपने किचन में बैठ के, तुम सोचो सीक्रेसी ऑफ द किचन, मतलब किचन में बैठ के किताबें छुप छुप के पढ़ती थी, क्योंकि बाहर अगर पढ़ती तो ससुर जी ससुर जी उल्टा सीधा बोल देते, सास हमको चांटा मार देती, या हमारा पति हम पे प्रताड़ित कर देता, हमको हमको बहुत अत्याचार करता हमारे ऊपर, क्योंकि कोई भी एक्सेप्ट नहीं करता नहीं है। पर फिर भी तब भी उसने क्या किया, उसने किचन के अंदर बैठ के पढ़ना चालू किया। अब जब उसने पढ़ना चालू किया ना, तो धीरे धीरे करके उसने क्या किया, धीरे धीरे करके उसने अपनी ऑटोबायोग्राफी लॉन्च कर दी, जिसमें उसने कैसे बताया कि मैंने कैसे किचन में बैठ के पढ़ाई की, कैसे मैं एजुकेटेड हुई। और वो जो ऑटोबायोग्राफी थी वो थी अमर जीबान, जो कि उसने 1876 में पब्लिश की। एक मार्क्स का बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सी बुक थी अमर जीबान, कब पब्लिश हुई 1876। अमर जीबान किसकी ऑटोबायोग्राफी थी? राज सुंदरी देवी की। राज सुंदरी देवी कौन है? जो कि एक बहुत ही यंग मैरिड गर्ल थी, जिसकी एक ऑर्थोडॉक्स हाउस होल्ड में शादी हो गई थी, ठीक है, ऐसा। चलो अब विमेन की बात करते हैं कि कैसे विमेन का रोल इसमें आगे बढ़ा। 1816 से लेके कई सारे बंगाली विमेन, जैसे कि कैलाश कैलाश बाशिनी देवी, भाई देखो ये नाम याद करते चलना तुमको, मैं तुमको समझा जरूर दूंगा, जैसे अभी ये वाला इंसिडेंट समझाया कि भाई क्या है, ताकि तुमको समझ में आए चीजें, है ना। जैसे अब ये जो वर्ड था ये बड़ा डिफिकल्ट था, अरे इंपीरियल कैरिकेचर्स लैम्पूनिंग, बहुत सिंपल भाषा में समझाया, पर तुमको रीड तो करते ही चलना है, ठीक है। और जो डेट्स है भाई ये याद करते हो, जो मैं तुमको पेन पेपर बोला ना, वो सिर्फ ऐसे नहीं कि पेन पेपर लेके बस बैठे रहो, जो जो भी डेट, नाम और क्या क्या चीज की, डेट नाम क्या क्या चीज की, तो डेट नाम डेट नाम डेट नाम ऐसे कर करके तुम पूरी एक लिस्ट बना लो ताकि तुम्हें खुद को याद रहे। और फिर बाद में अपनी एनसीईआरटी से जब तुम रीड करो एनसीईआरटी को, तो उसको इससे रेफर करना कि इसमें क्या क्या चीजें हैं और क्या क्या चीजें नहीं है। तो ऐसे में तुम्हारी जो डेट्स और जो नाम है भाई वो नेक्स्ट लेवल तरीके से याद हो जाएंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आ, देखो तो ये कैलाश बासिनी देवी जो है ये एक अमीर हाउस होल्ड की थी, ये गरीब नहीं थी, पर फिर भी इन्होंने किताब छापी जिसके अंदर ये बताया कि कैसे जो अमीर घर होते हैं उनके अंदर भी लोगों को जो जो औरतें हैं उनको उनके ऊपर कितना अत्याचार होता है, ठीक है। तो इन्होंने ये चीज बताई। Women were imprisoned at home, kept in ignorance, forced to do hard domestic labor and threat, threat, uh, and treated unjustly by very people they served, ठीक है। एटीन एटीज में प्रेजेंट डे महाराष्ट्र, यहां पर ताराबाई शिंदे और पंडित रामबाई, उन्होंने बहुत ही पैशनेट एंगर के साथ में लिखा कि कैसे अपर कास्ट की महिलाओं के साथ में भी, या अपर कास्ट की जो महिलाएं जो कि स्पेशली विडोज हैं, जो विधवाएं, उनके साथ कितना अत्याचार होता है, तो उस बारे में इन्होंने लिखा। ऑब्वियसली बात है बड़े गुस्से में लिखा, जब गुस्से में लिखते तो जब पढ़ने वाला इंसान होता है उसके अंदर भी गुस्सा आता है और उसको समझ में आता है कि भाई ये औरतों के साथ में बहुत ज्यादा अत्याचार हो रहा है, ना सिर्फ औरतों को बट आदमियों को भी, मेल्स को भी लगता है कि भाई इतना अत्याचार नहीं होना चाहिए। तो ये अत्याचार कौन लिख सकता है? ये वही लिख सकते हैं जिन्होंने, जिनके ऊपर बीती है। तो आप बीती, यानी कि जिसके ऊपर बीती है वो लोगों ने आप लिखना चालू कर दिया यहां पर, ठीक है। जैसे तमिल नॉवेल लिखी गई तो क्या लिखा इन्होंने, for various reasons my world is small, more than half of my life Life happiness has come from books. भाई ये देखो कितनी डिसहार्टनिंग स्टेटमेंट है। बेसिकली एक तमिल नॉवेल है, इसमें एक, एक औरत ने लिखा है कि मेरी दुनिया बहुत छोटी सी और इस छोटी सी दुनिया में जो खुशियां हैं ना वो किताबों के कारण ही आई है। तुम सोचो कि औरतों को कितना बांध के रखा जाता है, उनकी खुशियों को बिल्कुल कोई ध्यान नहीं देता है। Soon a large segment of it was devoted to education of women. ठीक है, अब लार्ज सेगमेंट जो है वो एजुकेशन वुमेन पे आने लग गया। जर्नल जो है वो डिस्कशन, अब धीरे धीरे जैसे जैसे लोगों के अंदर पॉपुलर, देखो सिंपल सी बात है, प्रिंटिंग प्रेस चलाने वाले आदमी को क्या चाहिए, पैसा। उसको पता है कि भाई पैसा तब आएगा जब मैं वो चीज छापूंगा जो लोग पढ़ना चाहते हैं। अब उसको समझ में आ गया कि भाई हम ऐसी किताबें छापते हैं जो विमेन के ऊपर है, क्योंकि लोगों को पढ़ना पसंद आ रही है, तो हम इस ट्रेंड को फॉलो करते हैं। लाइट चलेगी पर कोई बात नहीं, हमारी एनर्जी बिल्कुल नहीं जाएगी। ठीक है, चलो, तो ऐसी बुक्स के ऊपर छापना चालू कर दिया। जैसे उसके ऊपर क्या क्या मुद्दे थे, वुमेन्स एजुकेशन का मुद्दा था, विडोहुड यानी कि जो विधवा हो जाती है उसका आगे क्या, मतलब विडोज को भी पूरी अपनी लाइफ आगे अच्छे से पूरी वो करने का मौका मिलना चाहिए। ठीक है, चलो एक बार मैं इसको थोड़ा सेट कर देता हूं। चलो इतनी बात समझ में आ गई है ना, अरे ज्यादा सफेद हो गया। ठीक है, चलो विडो रीमैरिज मतलब कि अगर कोई विधवा है तो उसकी वापस से शादी होना अलाउड होना चाहिए, she should be allowed to do remarriage. और नेशनल मूवमेंट, कई सारे offered household and fashion lesson है ना, मतलब वही खाने पीने की चीजें, शॉर्ट स्टोरीज और जो टाइम पास करने वाली चीजें वो सारी भी इसमें आने लगी वुमेन के लिए। पंजाब की बात करें तो पंजाब के अंदर राम चड्डा जो थे उसने सबसे पहली एक फास्ट सेलिंग बुक लॉन्च की जिसका नाम था स्त्री धर्म विचार, to teach women how to be obedient wives. मतलब ये राम चड्डा नाम का आदमी ने एक ऐसी किताब प्रिंट की जिसमें औरतों को बताया था कि तुमको कैसे बिहेव करना है, एक अच्छी पत्नी कैसे बना जाए। मतलब तुम सोचो कि कोई रेसिपी होती है क्या, मतलब एक अच्छी पत्नी बनने के लिए कोई आदमी सिखाएगा, तो ऐसी किताबें भी आई ना। देखो नो डाउट अच्छी किताबें भी आई जो कि विमेन के फेवर में थी, तो पर जो विमेन के अगेंस्ट थी ऐसी किताबें भी आई। अभी विमेन के अगेंस्ट ही है ना, मतलब ये तो सिखा रहा है कि कैसे अच्छी वाइफ्स बनो, ओबीडियंट वाइफ्स बनो, अपने पति की बात सुनो, ऐसा जरूरी थोड़ी है। ठीक है, फिर Khalsa tract society publish cheap booklets with similar message. जैसे खालसा ट्रैक्ट सोसाइटी, तो पंजाब के अंदर भी तो अगर तुम देखोगे तो अगर तुमसे पूछा जाए कि what were the type of books which were printed in Punjab regarding this this, तो तुमको ये तीन पॉइंट्स लिखने, एक दो तीन। तो खालसा ट्रैक्ट सोसाइटी ने भी बुक पब्लिश की सेम इसी तरीके की। कई सारी बुक जो थी that was about the quality of a good woman, मतलब कि ये लोगों को, वुमेन को बताते थे कि भाई तुम्हारी क्वालिटी क्या है, तुमको कैसे क्वालिटी, मतलब अच्छी क्वालिटी, मतलब वुमेन की क्वालिटीज बताई जा रही थी, मतलब इन शॉर्ट। बंगाल के अंदर एक entire area in central Calcutta, the Battal, Battal एक एरिया है बट्टला, जिसको डिवोट किया गया था कि सिर्फ ये पूरी सिर्फ बुक्स प्रिंट करने की जगह। जैसे आजकल तुम देखोगे ना कि सरोजिनी मार्केट है दिल्ली में, तो वो बड़ा फेमस है सिर्फ कपड़ों के लिए, है ना। फिर मुंबई के अंदर फैशन स्ट्रीट है, ऐसे इंदौर के अंदर सराफा है जो कि सिर्फ खाने पीने के लिए फेमस है, या फिर छप्पन दुकान है जो कि सिर्फ खाने पीने, खाने पीने के लिए फेमस है। वैसे एक एरिया बन गया है द बट्टल, बट्टल एरिया जो था ये सिर्फ बुक प्रिंटिंग के लिए फेमस था, इतनी बुक्स प्रिंट होने लग गए। ठीक है, यहां पर आप सस्ती किताबें ले सकते हो किसी भी, किसी भी चीज के ऊपर, मतलब आपको बिल्कुल थोक के दाम पे मिल जाएगी, तुम तो तुम खरीद सकते हो बढ़िया इजीली। पेडलर जो है इनको घर जाके बेचते थे, मतलब पेडलर्स क्या करते थे, वहां से बहुत सारी बुक्स खरीद ली, पचास बुक खरीद ली और घर जाके बेच दी। या फिर कई पेडलर जो थे वो मार्केटिंग का काम करते थे कि भाई मैं एक बड़ा बुक सेलर हूं तो मैंने पेडलर रख दिया जो तो तुम जाके बेचो और उस बुक का जो कमीशन हो तुमको मिलेगा। ठीक है, इस टाइप से।
अब देखते हैं प्रिंट एंड पुअर पीपल। तो हमने प्रिंट एंड वुमेन देख लिया, अब प्रिंट एंड पुअर पीपल देखते हैं कि पुअर पीपल की जिंदगी में क्या आया। तो जब भी बहुत ही सस्ती और चीप बुक्स आने लगी तो इससे क्या हुआ, क्रॉस रोड्स में बिकने लग गई, लोग जो है वो मार्केट्स में जो ट्रैवल करते थे, जो घूमने फिरने के लिए जाते थे, मतलब यहाँ से वहाँ ट्रैवल करते थे, उनको बुक्स मिलने लगे, काफी इजीली अवेलेबल हो गई बुक्स, है ना। नाइनटीन, भाई सोचो तुम, हमने कहाँ से स्टार्ट किया, चाइना से। चाइना के अंदर भाई कैसे पहले प्रिंट होती थी, एक वो वुड से उसको रगड़ रगड़ के प्रिंट होती थी। अब तब सिर्फ अमीर लोग देख पाते थे या कुछ छोटे छोटे कुछ थोड़े बहुत ही लोग पढ़ पाते थे। अब देखो कैसे घर घर पहुंच गई चीज, पब्लिक लाइब्रेरी सेटअप होने लगी। अब देखो क्या हुआ कि जो अमीर लोग थे उन्होंने क्या किया, गांव में जाके लाइब्रेरी सेटअप करने लगे। क्यों? क्योंकि उनके लिए प्रेस्टीज की बात थी ना भाई। लोग बोलेंगे ना कि अरे वो साहब ने, प्रणय साहब ने की लाइब्रेरी है, प्रणय साहब की देने में बड़ा सा मेरा फोटो लगा दूंगा, लाइब्रेरी बाय pranay chouhan, तो मैं तो अमीर हूं तो मेरी तो बिल्कुल वाह वाह लग जाएगी। तो मैं इस प्रेस्टीज के नाते गरीबों के लिए लाइब्रेरी बना दिया करता था। ज्योतिबा फुले, ठीक है, Maratha pioneer of low caste protest movement, ठीक है भाई। अब जैसे ज्योतिबा फुले, ये जो बड़े बड़े नाम तुमने सुने होंगे, ज्योतिबा फुले तो बड़ा फेमस नाम है, तो तुमने सुना होगा कि ज्योतिबा फुले जो है, अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने बुक्स प्रिंट करना चालू किया, बुक्स लिखी अपनी, किसके खिलाफ थी वो, उसका नाम था गुलामगिरी। अब तुम नाम से समझ सकते हो गुलामगिरी। गुलामगिरी का मतलब ये होता है कि कैसे कास्ट सिस्टम के कारण लोगों को गुलाम बनाया जाता है, मतलब जो अपर कास्ट के वो ये मान के चलते हैं कि हम सबके मालिक हैं और लोअर कास्ट वाले हमारे गुलाम हैं, तो ऐसी गुलामी के खिलाफ इन्होंने किताब लिखी। बी आर अंबेडकर ने महाराष्ट्र के अंदर किताब लिखी और ईवी रामास्वामी ने भी किताब लिखी। ये सब किसके ऊपर थी, कास्ट के ऊपर थी। तो कास्ट के ऊपर कौन कौन सी किताबें लिखी गई, गुलामगिरी। गुलामगिरी किसने लिखी, ज्योतिबा फुले ने। भाई एक नंबर का क्वेश्चन है, Gulamgiri was written by Jyotiba Phule, it was against the injustices of caste system. Gulamgiri का मतलब समझ आ गया, गुलामगिरी है ना, गुलामगिरी, अरे जैसे बोलते हैं ना फालतूगिरी, गुलामगिरी, रईसगिरी, मतलब वैसा कल्चर, ठीक है। काशीबाई, काशी बाबा, कानपुर मिल वर्कर। अब ये मिल वर्कर जो था इसने किताब लिखी छोटे और बड़े का सवाल। क्यों छोटे और बड़े का सवाल? अगेन ये भी वही कास्ट और क्लास एक्सप्लोइटेशन की, जो छोटे कास्ट के होते हैं उनको बहुत ही प्रताड़ित किया जाता है। तो काशी बाबा ने कौन सी लिखी, छोटे और बड़े का सवाल। तो ये नाम बुक्स का तुमको याद करना, जो लास्ट लास्ट का चैप्टर का पार्ट है ना उसमें बस यही चीजें, बोरिंग चीजें जिसमें तुमको नाम याद रखना, बड़े बड़े काफी इंटरेस्टिंग भी है। Poems of another Kanpur mill worker जिसने लिखी Sudarshan Chakra between 1931 and 1950 were brought together and published in collection called सच्ची सच्ची कविताएं, ठीक है। सेंसरशिप, अब देखो सेंसरशिप के ऊपर आते हैं। सेंसरशिप क्या चीज है, देखो जैसे आज की डेट में कोई भी जब मूवी बनती है तो उसको सेंसर बोर्ड में जाना पड़ता है। सेंसर बोर्ड में क्या होता है कि जो भी ऐसी चीजें जो कि पब्लिक के लिए हार्मफुल होंगी वो हटा दी जाती है, है ना। तो सिमिलरली सेंसरशिप का मतलब ये होता है सप्रेशन ऑफ एक्सप्रेशन। अगर मैं सिंपल बात बताऊं तो सप्रेशन ऑफ एक्सप्रेशन मतलब कि जो भी मैं एक्सप्रेस करना चाहता हूं उसको सप्रेस कर दिया गया। जैसे मान लो मैंने मैंने अपनी किताब के अंदर खुल्लम खुल्ला लिखा है कि मान लो कि अंग्रेज जो है वो बहुत ही घटिया है। अब जो अंग्रेज हैं उनको पढ़ के मजा तो आएगा नहीं, तो अंग्रेज क्या करेंगे कि उस किताब को दबा देंगे। इसको बोलते हैं सेंसरशिप। सेंसरशिप मतलब कि सिर्फ वो चीजें पब्लिश होने देना जो कि आपके फेवर में हो, आपके अगेंस्ट की एक भी चीज हो तो उसको बंद कर दो, बाहर में आन दो, ठीक है। अब सेंसरशिप पहले था नहीं, इतना बड़ा रोल, मतलब अंग्रेजों को लगा कि ठीक है क्या करना है सेंसर करके चलने दो किताबें, पर तो अंग्रेजों की बाद में फटने लगे। उन्होंने सोचा कि भाई किताबें अगर और चलती ना तो हमारा दिमाग फट जाएगा। पहले तो उनको लगा कि हल्के में लेंगे लोग, ठीक है, कोई इसको ध्यान नहीं देगा, पर अब धीरे धीरे लोगों ने ध्यान देना चालू कर दिया। बाय 1820s Calcutta supreme court ने passed certain regulations to control press freedom, ठीक है, धीरे धीरे करके प्रेस फ्रीडम के ऊपर कंट्रोल आने लग गया।
ठीक है। Uh, began encouraging people, uh, publication of newspaper that would celebrate British rule. In 1835, uh, faced with urgent petitions, ठीक है। तो बेसिकली क्या कहना चाह रही हैं कि कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट के अंदर कई सारे रेगुलेशंस पास कर दिए गए जिसके हिसाब से ये uh, साबित हो गया, ये रूल एस्टेब्लिश हो गया कि कुछ हर टाइप की किताब नहीं छप सकती, कंट्रोल में रहेगी। 1835 में क्या हुआ कि अर्जेंट पिटिशंस आए, ठीक है, और वर्नाक्युलर जो वर्नाक्युलर न्यूज़पेपर, मतलब कि भाई लोगों ने प्रोटेस्ट किया, लोगों ने बोला कि तुम ऐसे कैसे लगा सकते हो हमारे ऊपर रोक टोक, तो इसलिए गवर्नर जनरल बेंटिक जो थे उन्होंने सोचा कि चलो नहीं हम प्रेस लॉ जो है वो फिर से रिवाइज कर देते हैं और प्रेस जो है वो थोड़ी खाली छोड़ देते हैं। थॉमस मैक्यूले, ये एक लिबरल कॉलोनियल ऑफिसर, लिबरल मतलब कि भाई ये थोड़ा ओपन माइंडेड था, उसको लगता था कि नहीं यार लोगों को अपने व्यूज एक्सप्रेस करने का मौका देना चाहिए, तो इसलिए उन्होंने वापस से कुछ ऐसे लॉज बनाए जिससे पुरानी फ्रीडम वापस आ गई लोगों के पास। अब देखते हैं रिवॉल्ट ऑफ 1857, अब इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्या हुआ ये तुमको पता ही है, रिवॉल्ट ऑफ 1857, मंगल पांडे तुमने मूवी देखी होगी, तो मंगल पांडे जो मूवी है, मंगल पांडे जो मूवी है इसके अंदर क्या हुआ, 1857 का रिवॉल्ट बताया गया। ये थी शुरुआत इंडिया के इंडिपेंडेंस की तरफ। और जब ऐसा हुआ तब ब्रिटिशर का दिमाग फट गया कि भाई 18 लोग जो हैं इंडिया के जो लोग हैं वो थोड़े ना वो हो रहे हैं, हमको भगाने के ताक में है, तो हमको कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, ठीक है। चलो, तो वर्नाकुलर न्यूज़पेपर्स बिकेम नेशनलिस्ट, ठीक है। तो जो भी न्यूज़पेपर वर्नाकुलर न्यूज़पेपर्स थे जो लोकल लैंग्वेज में बात करते थे, जो लोकल लैंग्वेजेस वाले थे, वो नेशनलिस्ट की बात करने लगे, नेशनलिज्म की बात करने लगे, मतलब वो बताने लगे कि कैसे अंग्रेज जो हैं वो प्रताड़ित करते हैं, हमको अपना इंडिपेंडेंट इंडिया चाहिए। तो इंडिपेंडेंट इंडिया की डिमांड भी print culture से आगे बढ़ी, ठीक है। Started taking measures for control, clamp down on native press by Englishman. तो बेसिकली इंग्लिशमैन ने क्या किया, इंग्लिशमैन ने जो नेटिव प्रेस थी, जो नेटिव प्रेस मतलब जो इंडिया के इंडिया में जो नेटिव प्रेस थी, जो लोकल प्रेस थी, अब वो लोकल प्रेस ऑब्वियसली बात है इंडिया के बारे में ही छापेगी और अंग्रेजों को बुरा बताएगी, तो इंग्लिशमैन ने क्या किया कि इनको बंद करा दिया, इनको ठप करने की बात कर दी। अब आता है vernacular press act. Vernacular press act क्या है? वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट का मतलब यह है कि जब अंग्रेजों की फट गई तब उन्होंने बोला कि भाई वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस में जो प्रिंटिंग है उसको बहुत ज्यादा कंट्रोल में रखा जाएगा, मतलब हम, हम कुछ भी नहीं छपने देंगे, ठीक है। It was modelled on Irish Irish press laws. भाई याद करो आयरिश, आयरिश, ठीक है, मतलब सबसे पहले वहां गया, वहां से फिर कुछ इंस्पिरेशन ली, तो अंग्रेजों ने भी इंस्पिरेशन ली कि भाई आयरिश, आयरलैंड में ऐसा होता तो हम भी ऐसा करते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट ने क्या किया, एक्सटेंसिव राइट ले ली सेंसर रिपोर्ट, मतलब अब हर एक किताब छापने से पहले आपको एक रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ेगी कि भाई हमारी किताब में ये चीज है, और जब वो उसको अप्रूव करेंगे तभी आप उसको छाप सकते हो। अगर उन्होंने कोई वार्निंग दी कि भाई ये किताब में गलत चीजें छपी उसको हटाओ, और तुमने तुमको हटानी पड़ेगी, अगर उनकी वार्निंग देने के बावजूद तुमने नहीं हटाई तो वो क्या करेंगे, तुम्हारी आके पूरी किताब जो है, जो पूरी पूरी जो किताब की जो छापने की वो है उसको सीज कर देंगे, मतलब तुम्हारी पूरी प्रिंटिंग प्रेस को बंद करा देंगे और मशीनरी को कॉन्फिस्केट करेंगे, मतलब वो जब्त कर लेंगे, जो तुम्हारी प्रिंटिंग प्रेस है उसको जब्त करके गवर्नमेंट के कंट्रोल में डाल देंगे अगर तुमने उनकी बात नहीं सुनी तो, ठीक है। पर आग को कौन रोक सकता है, ठीक है, तुम एक रोकोगे हम सौ खड़े कर देंगे, तो वही चीज हुई, ठीक है। नेशनलिस्ट न्यूज़पेपर्स और ज्यादा बढ़ने लग गए, लोगों के अंदर जब भावना डेवलप हुई ना तो और बढ़ने लगे। तो अंग्रेज किस किस को रोकेगी भाई, किस किस को रोकेगी, एक को रोक लेगी, दस को रोक लेगी, सौ को रोक लेगी, हजारों को कैसे रोकेगी, ठीक है। उन्होंने कई सारे कॉलोनियल मिस रूल, मतलब ये जो अंग्रेज आके उल्टी सीधी हरकतें कर रहे हैं इंडिया के अंदर, उसके ऊपर बात करना चालू की, ठीक है। नेशनलिस्ट एक्टिविटीज को इंकरेज करना चालू किया, कई सारे attempt to throttle nationalist criticism provoked militant protest, ठीक है, attempt to throttle nationalist criticism provoked militant protest. अब क्या हुआ कि जो नेशनलिस्ट क्रिटिसिज्म था उसके अगेंस्ट फिर अगेन वही वो हाथापाई करना चालू कर दी, है ना। अंग्रेजों ने जब उसको सप्रेस करना चालू किया तो लोगों ने अपनी आवाज उठाई, तो अंग्रेजों ने कुछ न कुछ हाथापाई की, मतलब वही मारा कुटी ये सब चलता रहा। This in turn led to new cycle of persecution and protest. तो बेसिकली हमने कुछ बुक छापी, अंग्रेजों ने उस पर रिवॉल्ट किया, हमने उनके ऊपर रिवॉल्ट किया, फिर अंग्रेजों ने हमारे ऊपर रिवॉल्ट किया, तो ये पूरी साइकिल चलने लगी। जब Punjab revolutionaries were deported in 1907, Bal Gangadhar Tilak wrote with great sympathy about them. ठीक है, जब पंजाब की रेवोल्यूशनरी को डिपोर्ट कर दिया गया, मतलब वहां से हटा दिया गया, तो बाल गंगाधर तिलक ने किताब लिखी जो कि इनकी सिंपैथी के लिए थी। किताब का नाम था केसरी। केसरी किताब के अंदर इन्होंने इनके, इनके, इनके साथ में सिंपैथी शो की कि भाई इनके साथ कितना गलत हुआ है। He was, अब देखो उन्होंने किताब उन्होंने शो की तो उनको इंप्रिजन कर दिया, जेल में डाल दिया। ऐसे कई सारे कई सारे किस्से जो हैं तुम्हें देखने को मिलेंगे। तो that being said, हमने चैप्टर समाप्त कर लिया। इस चैप्टर के अंदर इतना ही मैं तुम्हें फिर से बता देता हूं। सबसे पहले हमने देखा चाइना, फिर हमने देखा जापान, फिर हमने देखा यूरोप। अब यूरोप के अंदर कैसे कैसे चीजें आगे बढ़ी, मतलब print culture के साथ में लोगों की भावना में क्या क्या चेंज आया, ठीक है, फिर print culture में क्या क्या चेंज आया ये हमने देखा। तो ये दो चीजें हमने यूरोप के अंदर देखी। सिमिलरली फिर इंडिया के अंदर में हमने ये चीजें देखी कि कैसे अलग अलग रिलीजियस बातों पर चेंज आया और प्रिंट की टेक्नोलॉजी में क्या क्या चेंज आया वो भी हमने देख लिया। तो that being said, हमने बहुत ही शानदार तरीके से मात्र एक घंटे के अंदर, एक से सवा घंटे के अंदर कंप्लीट कर लिया है print culture and modern world. इसी के साथ में तुम लोग अगर अपनी एनसीईआरटी रीड कर लेते हो, अगर तुमने स्लाइड्स अच्छे से रीड किया तो तुम्हारा चैप्टर बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा। मेक श्योर कि तुम एनसीईआरटी का इंटेक्स्ट और क्वेश्चन सारे के सारे कर लो। अगर तुम लोग चैनल को सब्सक्राइब तो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया तो मुझे एट the rate conference जाकर इंस्टाग्राम फॉलो कर लेगा। हम लिंक मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, ऐसे धमाकेदार लेक्चर के अंदर, क्योंकि हम जस्ट पूरा का पूरा एक साथ कवर कर लेते हैं। बिल्कुल जो चैप्टर का सार होता है वो एक ही वीडियो में तुमको कवर हो जाता है, क्योंकि तुम्हारे पास अभी फुर्सत कई बार नहीं होती है आठ आठ नौ नौ घंटे के लेक्चर देखने की। तो इसलिए मेरा मोटिव होता है कि मैं एक सवा घंटे के अंदर तुम्हें पूरे चैप्टर को निचोड़ के बता दूं जो भी सारी इंपॉर्टेंट चीजें, और इंपॉर्टेंट के साथ साथ ये भी बता दूं कि कहां कहां पर तो क्वेश्चन बन सकते हैं। तो वो चीजें मैंने कवर कर दिया। तो I hope तुम्हें मेरा ये एफर्ट पसंद आएगा जो मैं एक घंटे एक सवा घंटे बिना नॉन स्टॉप तुम्हारी आंखों के सामने, ये बिल्कुल अनकट वीडियो, मैंने पानी तक भी नहीं पिया है, ठीक है, बिल्कुल बिना पानी पिए बिना कुछ खाए पूरा वीडियो बना दिया। तो विद that being said, मुझे उम्मीद है कि तुम्हें पसंद आई होगी हमारे एफर्ट। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।